हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, जय हिंद। तो वो समय आ गया जिस सभी को इंतज़ार था। सितंबर से इंक्वायरी, सर बैच कब आएगा, बैच कब आएगा, क्या पूरा बैच आएगा, वाई का भी आएगा, NAVY का भी आएगा। तो सभी लोगों के सॉल्यूशन का आंसर मिल चुका है आपको। सामने पोस्टर आपको विजिबल होगा। एक बार अनाउंसमेंट हो चुकी है, आज मैथ्स की डेमो क्लास है, तो पढ़ाना क्या है उसको अभी डिस्कस करेंगे हम लोग। उससे पहले थोड़ी सी इंफॉर्मेशन शेयर कर लेते हैं हम लोग 2-3 मिनट में। तो ये बैच आपके सामने जो विजिबल है, ये air force X group, navy AA SSR और NDA के लिए होगा। इसमें 3 सब्जेक्ट्स कराए जाएंगे। मैथ्स जो मैं कराऊंगा Neeraj sir, English Suman ma'am कराएंगी और फिजिक्स का कॉम्बो बनाया है शैलेंद्र सर और जितेश सर का। फिजिक्स का ये इसलिए कराया गया क्योंकि मोस्टली एयरफोर्स में, NAVY में बच्चों को प्रॉब्लम आती है फिजिक्स में स्कोर करने में, तो मैक्सिमम से मैक्सिमम प्रैक्टिस कराई जाए, इसलिए 2 टीचर अपॉइंट किए गए हैं। और आज जितने भी बच्चे इस समय देख रहे हैं, जुड़ रहे हैं, सभी से मैं बोल रहा हूं भाई 6:30 भी आना है आपको। सभी बच्चों को बुलाकर जिन जिन की प्रॉब्लम रही है फिजिक्स एयरफोर्स में, आज 6:30 लाइव डेमो अवेलेबल हो जाएगा कैरियरविल ऐप पर और यूट्यूब पर, ठीक है। तो आप अभी तो रहेंगे हमसे कनेक्टेड, 6:30 भी आएंगे आप फिजिक्स के लिए। आज डेमो अपलोड करना है हम लोगों को और आप लोग देख लेंगे कितना डिफरेंस फील करेंगे कि फिजिक्स की एक अलग रुचि है, अलग तरीके से पढ़ा जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। टीचर्स का सपोर्ट और टीचर की हार्डवर्क, उसके साथ सब्जेक्ट क्लियर होगा, ठीक है। तो आप सभी लोग 6:30 में मिलेंगे। बैच की आज से ही पेमेंट स्टार्ट हो जाएगी और पेमेंट नाम मात्र के लिए रखी गई है 999, यानी सिर्फ 999 रुपये। आज 6 बजे से स्टार्ट हो जाएगा पेमेंट होना कैरियरविल ऐप पर। कुछ बच्चे पूछ रहे सर क्या प्रोसीजर है, तो आप जो जो एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हो आप प्ले स्टोर से जाके कैरियरविल ऐप डाउनलोड कर लें। सिंपल लॉगिन है, अपना ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर जिसके थ्रू भी आप लॉगिन करना चाहें, बहुत ईजी प्रोसेस है, यूज़र फ्रेंडली ऐप है। और जैसे ही आप क्लिक करोगे कोई किसी को फ़ोन करने की जरूरत नहीं है, आपकी सब समझ में आ जाएगा कि यार कैसे हम कोर्स को परचेज कर सकते हैं। वहाँ पर हमारे पोस्टर्स, हमारी वीडियोस, हमारे डेमो लेसन सब अपलोड होंगे। आप क्लिक करोगे वहाँ पे पेमेंट ऑप्शन आ जाएगा। और जो ये फीस 999 रखी गई है, ये सभी उन बच्चों के लिए रखी गई है जो पिछली बार हमसे बोल रहे थे कि सर पूरा बैच लाए और लिमिटेड पैसों में लाए। तो ये बैच टिल एग्जाम रहेगा, वीडियो टिल एग्जाम रहेगी। कुछ बच्चों की क्वेरी थी सर हम मॉर्निंग में नहीं आ सकते, जैसे बैच की टाइमिंग दिख रही है आपको 8 से 11, तो कोई दिक्कत नहीं है भाई, वीडियोज आप शाम को आकर भी देख सकते हैं, सारी वीडियो सेव हो जाती हैं, एग्जाम तक वीडियो सेव रहेंगे आपके पास। आप फर्स्ट लेक्चर भी लास्ट डे देख सकते हैं किसी भी सब्जेक्ट का, ठीक है। तो इतना हो सकता था जितना कैरियरविल ने और हमने साथ में मिलकर इस चीज को किया है और ये पॉसिबल करके दिखाया है कैरियरविल की टीम ने।
तो कैरियर will का दिल से thanks. और बाकी हमने भी बहुत टीचर्स को अप्रोच किया गया, उनका इतना इंपॉर्टेंट समय हमने बुलाया और अब वो लोग आपके साथ काम करेंगे तो फिर देखना रिजल्ट की बौछार होगी। लास्ट जो बैच चला था सिर्फ मैथ्स स्पेशल चला था हमारा एयरफोर्स में, उसमें ही इतने सारे सिलेक्शन हो गए स्टूडेंट्स के। तो अभी वो जीडी में बिजी हैं, जैसे ही जीडी वगैरह कंप्लीट होता है उनका, तुरंत आपको यहाँ से बुलाकर उन सभी बच्चों का इंटरव्यू टाइप या लाइव टाइप एक बार डिस्कस करा लेंगे, जो आप बच्चों के लिए जो करंट में प्रिपेयर कर रहे हैं बहुत हेल्पफुल रहेगा। ठीक है बच्चों, तो क्या करना है आपको, इस बैच को आज ही 6 बजे से, शाम के 6 बजे से ये पेमेंट वगैरह ऑप्शन शुरू हो जाएगा, क्योंकि ये लिमिटेड टाइम के लिए फीस है, जितना कम हो सकता था उतना कराया गया फुल कोर्स के लिए। तो आज से 6 बजे से आपकी पेमेंट स्टार्ट होगी, तो सभी को थोड़ा ध्यान रखना है। और जो भी आपके फ्रेंड्स में, सर्कल्स में ये मैसेज जरूर सर्कुलेट करो, क्योंकि देखो फीस क्या है, नाम मात्र की फीस है, कोई ऑफलाइन में पढ़ता हो कहीं भी पढ़ता हो कोई फर्क नहीं पड़ता। ये वो कोर्स है जिसको हर कोई परचेज कर सकता है, और मैं सिर्फ इसलिए बोल रहा हूँ परचेज करें ताकि कंटेंट देख पाए आप। अभी ऐसे कमेंट्स आ रहे हैं, ऐसी चीजें बोली जा रही हैं कि सर मेरा 35,000 डूब गया, मेरा 1 लाख डूब गया कोचिंग में, मैं हॉस्टल में रहा 6 महीने तैयारी करी कुछ नहीं हो पाया। तो भाई सिर्फ इतना अमाउंट और खर्च करो, मेरे दम मैं जो बोल रहा हूँ मुझ पर विश्वास कर कर, अगर कोई प्रॉब्लम आती है, कुछ भी आती है, मैं इससे डबल ट्रिपल आपको रिफंड करने में सक्षम हूँ। लेकिन आप यकीन करो, क्या मैं आपको समय रिफंड करा सकता हूँ? नहीं करा सकता। तो जो समय आप देते हो टीचर्स को, उन पर विश्वास कर कर, वो ज्यादा जरूरी होता है आपके लिए। तो ये समय हमें दो थोड़ा सा एग्जाम तक का, और ये नाम मात्र की जो फीस है इसमें हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। और पूरे इंडिया में फैला दो इस पोस्ट को, इस वीडियो को, कि हर बच्चा जो भी डिफेंस की तैयारी कर रहा है, ये 6 एग्जाम्स की, air force, XNY, navy, SSR और NDA, वो सब इस बैच को परचेज करें। और उन 6 पेपरों के लिए सिर्फ एक कोर्स 999 में अवेलेबल है। ठीक है, जैसी NAVY की बात की जाती है, कुछ बच्चे बहुत एयरफोर्स को ना देकर NAVY को प्रीफरेंस देते हैं, तो उनको प्रॉब्लम ये थी कि सर जीएस कहाँ से होगी, रीजनिंग कहाँ से होगी, और वाई वाले कह रहे थे रागा कहाँ से होगा। तो उसके लिए भी सेम अमाउंट में बैच अवेलेबल है, 7 टीचर्स की टीम है। एक बार मैं पोस्टर उसका भी लगा देता हूँ सर, साइड में पोस्टर लगाना। तो डिफेंस में नॉन टेक भी हम लोगों ने लॉन्च किया है इस बार, 7 टीचर्स की टीम है, हर टीचर एक्सपर्ट्स हैं, आपको दिख रहा होगा सामने, उसका भी आज सेम रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर है जो भी है। तो कई बच्चों को डाउट आ रहा था सर एक बार और समझा दें किसको कौन सा बैच लेना है, तो सुन लो भाई, एयरफोर्स एक्स वाले बच्चे जो सिर्फ एक्स की तैयारी कर रहे हैं वो डिफेंस स्पेशल टेक लेंगे। NAVY AASSR वाले बच्चे 100 नंबर का पेपर है, 25 25 ईच, 4 पोर्शन होते हैं, तो उनको रीजनिंग, मैथ्स और जीएस भी चाहिए, तो NAVY वाले दोनों बैच परचेज करेंगे। एयरफोर्स वाई वाले बच्चे, उनको दिख रहा है कि इस मैथ्स मिलेगी, इंग्लिश मिलेगी, रीजनिंग और जीएस बाय एक्सपर्ट, तो वो हमारे नॉन टेक वाला बैच लेंगे। और एमआर वाले बच्चे भी नॉन टेक वाला बैच लेंगे। NDA वाले बच्चे स्पेशल टेक वाला बैच लेंगे।
ठीक है, तो जो भी बच्चा X plus Y और NAVY AA SSR की तैयारी कर रहा है, तो आज आप दोनों बैच में अपने आप को अवेल करा लें जल्दी से जल्दी, फीस ना बढ़ जाए। और कैरियर will धूम मचा रहा है, उसको मचाने दो। इतने कम अमाउंट में इन टीचर्स के साथ आपको कुछ नहीं मिल सकता। ठीक है, जो फीस ऑफर कराई गई है, अभी मेरे को कॉल्स वगैरह आने लग गए थे इतने सारे, मैं फिर बोल रहा हूँ कि इतने हेक्टिक शेड्यूल के कारण हम रिप्लाई नहीं कर पाते हैं। तो बहुत अच्छा लगा जब इतनी वैरायटी, इतनी जगहों से कॉल आया, इलाहाबाद, वाराणसी, बिहार से बहुत ज़्यादा फैन फॉलोइंग दिखाई गई है स्टूडेंट्स ने। तो अब आपका काम है इस बैच को फैला दो, इस पोस्ट को, इस वीडियो को फैला दो आग की तरह। ठीक है, और सबसे मैं बस ये चाह रहा हूं कि भाई एक बार डेमो ही देख लो आप लोग। डेमो देखने के बाद आप खुद कन्वर्जन करोगे अपने आप का, और कंटेंट देखते आप फील करोगे कि भाई जो चीज 35,000, 25,000, 30,000 और समय की बर्बादी में हमारे साथ हुआ है, वो घर बैठे हुए में इतने मिनिमम अमाउंट में हो गया। और प्रैक्टिस की बात है, क्योंकि सिलेक्शन प्रैक्टिस से होता है, तो इसलिए मैंने बैच को एग्जाम तक रखा गया है। ठीक है, तो सारी प्रॉब्लम आपकी क्लियर। दूसरी चीज आप दोबारा बता देता हूं, आज 6:30 पर शाम को फिजिक्स वाले सर का डेमो रहेगा। तो भाई सारे बच्चे जो भी वीडियो देख रहे हैं मैक्सिमम तादाद में आ जाओ, और जितने भी बच्चे फिजिक्स से पीड़ित हैं उन सबको ले आओ। ठीक है, तो 6:30 PM पर जितेश सर की फिजिक्स रहेगी। आपका आज डेमो अपलोड करते हैं हम लोग, आप खुद देख के जज करना क्या नीरज सर ने अपनी कमिटमेंट पूरी करी जो फिजिक्स के लिए हमसे वादा किया गया था पिछली बार। ठीक, और जैसे ही 6:30 से अप्रोक्स मान लो 8 तक ये हमारा डेमो चलेगा। 8:15 के आसपास आपको इंग्लिश मिलेगी, तो सारे ही आ जाना भैया, इंग्लिश तो सभी में कॉमन है। Air force X group, air force Y group, navy SSR, NDA, MR सब में। तो री इंग्लिश में भी सुमन मैम के साथ आप 8:15 पे जुड़ जाएं इसी चैनल पर लाइव। ठीक है बच्चों, तो ये भी हमारा 8:15 से मान लीजिए 10 तक। तो आज आपका ये होमवर्क है, आपको यहाँ पर जुड़े रहना है इस टाइम। अभी हम कुछ स्टार्ट करते हैं टेक्निकल का, हल्की सी चीजें। कुछ बच्चों ने बोला था कि सर आज आप ये पढ़ा दीजिए, पिछली बार आपने ट्रिग्नोमेट्री पढ़ाई थी, हमें ज्योमेट्री में बहुत प्रॉब्लम होती है, तो मैं कुछ चीज स्टार्ट करने वाला हूं आपके साथ। ठीक है, तो जैसी कमिटमेंट की गई थी वैसी पूरी हुई है। अब आपका काम है जो यहां से कैरियर will की हेल्प से आपको प्रोवाइड की गई हैं चीजें, टीम की तरफ से प्रोवाइड की गई हैं, उनका फायदा उठाएं और भाई सिलेक्शन लेके आएं। इसका मेन पर्पस सिलेक्शन है, और ऑनलाइन कोचिंग से सिलेक्शन दिए भी हैं कैरियर will app ने। आपको जस्ट क्या करना है, आपको कोर्स को जो भी कोर्स पढ़ा रहे हैं उनको इजीली वॉच करना है। कोई भी डाउट हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, उसके लिए प्रॉपर एक क्लास रख लेंगे। कमेंट सेक्शन में आप बात कर सकते हैं, सारी फैसिलिटीज अवेलेबल है कैरियर will app पर। नोट्स PDF में अपलोड हो जाएंगे, सब कुछ, और पूरा बैच ही आ रहा है, आपको कहीं जाना नहीं है सर ये कहां से करें वो कहां से करें। और भाई साहब कंटेंट मैच कर लेना किसी भी टीचर से, ठीक है, अगर आपको यहां से बेस्ट मिल जाता है तब बात करेंगे हम लोग। तो जल्दी से आप लोग इस कोर्स को लीजिए, आज से स्टार्ट है। और जो भी स्टूडेंट्स हैं जो जानते हैं मेरे बारे में, अभी कमेंट्स आ रहे हैं बच्चों के, तो आप सभी इसको आग की तरह फैला दीजिए इस पोस्ट को। क्लियर कि इंडिया में जो भी बच्चा डिफेंस की तैयारी कर रहा है कम से कम जरूर इस कोर्स को देखे कि क्या हो रहा है भाई इसके अंदर, क्योंकि आपको जब कंटेंट नहीं पता है तो कुछ नहीं कर पाओगे। तो जब पिछली बार बैच आया था मैंने ट्रिग्नोमेट्री का डेमो अपलोड किया था, बच्चों की इस बार डिमांड थी, उन्होंने स्पेशल मेरे को मैसेज भी किया है, कमेंट भी किया है यूट्यूब पर कि सर आप लोग थोड़ा सा ज्योमेट्री से स्टार्ट करें आज। तो आपकी स्पेशल डिमांड पर टॉपिक वेक्टर हम आज लोग पढ़ाएंगे। वेक्टर्स की कॉमन बात क्या है, फिजिक्स और मैथ दोनों में कॉमन चीज है भाई, ठीक है। तो वेक्टर वाले डटे रहे, बैठे रहे, हमारा ज्योमेट्री का पोर्शन है और आज ही अपने आप को पता लग जाएगा कि यार कितना आसान है बेसिक से पढ़ना वेक्टर्स को। वीडियोस आपने भी बहुत सारे देखे होंगे फिजिक्स वाले टीचर्स की, मैथ्स वाले टीचर्स की वेक्टर्स को लेकर, लेकिन एग्जाम ओरिएंटेड चीजों को, कंसेप्ट को क्लियर करना आज आपकी समझ में आ जाएगा। तो जुड़े रहना हमारे साथ। वेक्टर्स हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, बिल्कुल बेसिक से ऊपर जाएगा, आप सभी को जुड़े रहना है। देखो ध्यान से, दोनों में कॉमन टॉपिक है मैथ्स और फिजिक्स में। वेक्टर्स होता क्या है, छोटी सी बात, ऐसी क्वांटिटीज, ऐसी चीजें जिनकी डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों होती है उनको वेक्टर्स कहा जाता है। कभी भी मैथ्स और फिजिक्स आपको पढ़नी है, आपका सिंपल सा एक फंडा होना चाहिए, practical representation on graph, on 3D plane, जो भी है। किसी भी चीज को अगर आपको समझना है, देर तक याद रखना है ना, उसको प्रैक्टिकली समझना पड़ता है कि यार ये है क्या। मैं बिना ग्राफ के, बिना चीजों के वेक्टर्स को नहीं पढ़ा सकता और आप भी भूल जाओगे, वही प्रॉब्लम आपके साथ आती है। तो होता क्या है वेक्टर्स, पहली बात तो ये 3D quantity होती है, 3D मतलब 3 डायमेंशनल होती है, X axis, Y axis, Z axis, तीनों क्वांटिटीज होती हैं। दूसरी बात, हमारी वेक्टर की डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों चीजें अवेलेबल हैं। तो मैंने स्पेस में कोई कोऑर्डिनेट ले लिया A1, A2, A3। अब ये कोऑर्डिनेट के लिए भाई क्या दिखाना चाह रहा हूं मैं, कैसे वेक्टर को रिप्रेजेंट करेगा, मैंने ओरिजिन से इस लाइन को ज्वाइन कर दिया, ठीक है। अब आप बोलोगे सर ये जो डॉटेड लाइन है इसकी कुछ ना कुछ लेंथ होगी, बिल्कुल होगी भाई, कैसे निकाल लेंगे, by using distance formula, distance formula लगा लेंगे। लेकिन सर डायरेक्शन तो नहीं आ गई, मैग्नीट्यूड तो मिल गया। तो डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए मैंने यहां पे एरो लगा दिया। अब हम बोलेंगे ये क्वांटिटी का मैग्नीट्यूड भी आ गया और डायरेक्शन भी आ गया। बिल्कुल हिंदी इंग्लिश दोनों में पढ़ाया जाएगा। जीएस पोर्शन है इस बैच में, कल जीएस का भी डेमो अपलोड कर दिया जाएगा, टेंशन मत लो। हाँ, फिजिक्स की आज 2 घंटे की क्लास होगी, सभी जुड़े रहो। जो भी आपको शुरू में बताया, जो लोग बच्चे लेट आए शुरू से वीडियो देखना, सब इंस्ट्रक्शन दी गई है आज आपको किस तरीके से कैसे जुड़े रहना है इस चैनल से, इस ऐप पर।
अब हमें बोलना है कि यार जो चीजों का मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन होता है उनको वेक्टर बोलते हैं। तो मैंने इस क्वांटिटी को एक ए डैश करके रिप्रेजेंट कर दिया, यानी ये वेक्टर दिखा रहा है। अब वेक्टर दिखा रहा है, ये एक्स एक्सिस पर वैल्यू है, वाई एक्सिस पर, ये जेड एक्सिस पर। तो हर एक्सिस के कोई यूनिट वेक्टर इकाई सदिश होते हैं जिनको नाम दिया गया आई जे के। एक्स एक्सिस के along i cap, Z axis के along j cap, Y axis के along j cap, Z axis के अलोंग के कैप। तो यहां से यहां तक इसको वेक्टर बनाया गया, कैसे? Final minus initial. तो वेक्टर बना भाई a1i, a2j, a3k। I j के बता रहे हैं ये किस एक्सिस पर कितना है। आई के आगे a1 लिखने का मतलब ये एक्स एक्सिस पर a1 फैला हुआ है। जे के आगे a2 का मतलब वाई एक्सिस पर a2, Z axis पर a3। यहां से यहां तक हम लोग इसकी लेंथ भी निकाल सकते हैं by using distance formula. Length निकाली तो निकल कर आई under root a square, a1 square, a2 square, a3 square. Distance formula, दूरी फॉर्मूला। और लेंथ आ गई तो क्या इसको मैग्नीट्यूड भी बोल सकते हैं? बिल्कुल। तो बहुत छोटी सी बात, हमने एक वेक्टर को रिप्रेजेंट कर रखा है 3D system के अंदर, ये रहा, जिसका हमने वेक्टर रिप्रेजेंटेशन सीख ली कि लिखते कैसे हैं और उसकी लंबाई सीख ली। इसके अलावा क्या क्या पता होना चाहिए वो देख लो। दूसरी चीज, डायरेक्शन रेशियो, हिंदी में दिशा अनुपात। डायरेक्शन रेशियो दिशा अनुपात, यानी हर दिशा में कितना कितना फैला हुआ है। एक्स एक्सिस पे a1, Y axis पे a2, Z axis पे a3, तो डायरेक्शन रेशियो आ गए भाई a1, a2, a3। ये हमारे दिशा अनुपात। फिर बात आती है यूनिट वेक्टर की, इकाई सदिश की। इसको बिल्कुल ध्यान से पढ़ो। वेक्टर में जिसकी समझ में यूनिट वेक्टर आ गया उसका पूरा वेक्टर ही समझ में आ गया कि वेक्टर होता क्या है। कैसे करेंगे देखो ध्यान से। मैं एक बार इस टॉपिक को यहां से हटा के, ताकि बोर्ड पे स्पेस मैक्सिमम अवेलेबल हो जाए हमको, दोबारा से इन चीजों को ड्रॉ करके ताकि इकट्ठा ही समझा पाऊं मैं आपको। देखो अभी हमने क्या किया, एक 3D plane बनाया X axis, Y axis, Z axis का। जो बच्चे लेट आए जल्दी जुड़ जाओ। इनके यूनिट वेक्टर I जे के लिए गए, ठीक। कोई पॉइंट यहां स्पेस में लिया था हमने a1, a2, a3, और हमने इसको इससे ज्वाइन कर कर एक वेक्टर बनाया जिसकी मैग्नीट्यूड भी और डायरेक्शन भी है। ये हमने इसको ऐसे ड्रॉ करा था। A1 क्या कर रहा है, एक्स एक्सिस का पोर्शन कितना यूज कर रखा है इस वेक्टर ने a1, Y axis का a2, Z axis का a3। ये है ओरिजिन 0 0 0। तो बाय यूजिंग डिस्टेंस फॉर्मूला हम लेंथ निकाल सकते हैं। वेक्टर को रिप्रेजेंट किया था हम लोगों ने कैसे, a1 में से 0 गए a1 और एक्स एक्सिस का यूनिट वेक्टर i cap.
तो फिजिक्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी बच्चे देखते रहें। A1i, A2j, A3k। अब हमने क्या किया था कि इस वेक्टर की लेंथ निकालनी है जिसको मैग्नीट्यूड बोलते हैं। तो भाई इसको हम लोग डिस्टेंस फॉर्मूला निकाल सकते हैं, a1 square, a2 square, a3 square. तो किसी भी वेक्टर की अगर लेंथ की बात की जा रही है कि वो कितना लेंथ है, क्या लंबाई है उसकी, तो वो भी आ गई हमारे पास। क्या करना है, जो भी IJK के आगे वाले वैल्यू है उनको स्क्वायर करके जोड़कर अंडर रूट कर देना है। हमारे पास वेक्टर की लंबाई भी आ गई है, वेक्टर भी आ गया है, मैग्नीट्यूड लेंथ। दूसरी चीज ये यहां से समझना ध्यान से, डायरेक्शन रेशियो, ये भी पढ़ा था हम लोगों ने, दिशा अनुपात। ये होता है किस एक्सिस पर कितना फैला हुआ है, एक्स एक्सिस पर कितना फैला हुआ है ये A1, Y axis पर A2, Z axis पर A3। यानी IJK के आगे वाली वैल्यूज को यहां लिख दे तो उनको डायरेक्शन रेशियो, दिशा अनुपात बोला जाता है। क्लियर। नेक्स्ट यूनिट वेक्टर, जिसकी समझ में ये आ गया उसकी समझ में पूरा वेक्टर रहेगा जिंदगी भर, वो कभी कोई क्वेश्चन गलत नहीं करेगा यूनिट वेक्टर की वजह से। होता क्या यूनिट वेक्टर, नाम छोटा कि भाई क्या है यूनिट वेक्टर, लेकिन दर्शन बड़े। किसी भी वेक्टर जिसकी लेंथ 1 होती है उसको यूनिट वेक्टर बोलते हैं, हिंदी में इकाई सदिश। तो ऐसे वेक्टर जिनकी लंबाई 1 होती है उनको यूनिट वेक्टर इकाई सदिश बोलते हैं। उनको दर्शाने का तरीका ए के ऊपर कैप बना के मॉडुलस लिख देना, यानी 1 होना चाहिए उनकी लंबाई, उनको यूनिट वेक्टर बोलते हैं। यानी यार आई जे के क्या यूनिट वेक्टर है? बिल्कुल। आई जे के इन तीनों की लंबाई कितनी है? 1 1, अंडर रूट 1 का स्क्वायर, अंडर रूट 1 का स्क्वायर, अंडर रूट 1 का स्क्वायर। तो ये तीनों यूनिट वेक्टर हैं, ये एक्स एक्सिस के, ये वाई एक्सिस के, जेड एक्सिस के। लेकिन हम हर वेक्टर को अब यूनिट की बनाने की बात कर रहे हैं। तो आप मुझे ये बताओ, अगर मैं बोल रहा हूं मेरे वेक्टर का मैग्नीट्यूड उसकी लंबाई 1 है, तो किसी भी चीज को 1 बनाने का सबसे आसान सा तरीका, अगर कोई आपसे पूछे 10 को 1 बनाना है तो 10 को 10 से भाग कर दो, ठीक है, एक बार 10 को 10 से भाग कर दो। तो यार अगर किसी भी चीज को यूनिट बनाना है, इकाई सदिश बनाना है, तो आप उस चीज को उसी की लंबाई से भाग कर दो, आपका यूनिट वेक्टर आ गया। तो अगर वेक्टर को कभी भी उसकी लेंथ से उसी से डिवाइड कर दोगे तो भाई वेक्टर की लंबाई कितनी बनेगी, एक ही बचेगी, क्योंकि आपने जो वैल्यू थी उसको उसी मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दिया। लिखने में देखो कैसा दिखेगा, a1ij, a1i, a2j, a3k, नीचे वेक्टर का magnitude, magnitude A, magnitude A, magnitude A. Clear. तो हमारे पास यूनिट वेक्टर आ गया है। क्या होता है वो, दिखने में इस तरीके का वेक्टर होता है, बस नीचे उसके लंबाई यानी modulus A, magnitude A available होता है। तो उस वेक्टर को हम यूनिट वेक्टर बोलते हैं जिसको मैग्नीट्यूड 1 होता है, और उसको ऐसे भी लिखा जा सकता है। कंपेयर किया, ये L की वैल्यू हो गई, ये M की हो गई, ये N की हो गई।
ये भी आज बात आ गई हमारी समझ में। क्यों? क्योंकि अगर हम इनका स्क्वायर करके जोड़ेंगे तो 1 ही आएगा। तो यार L square plus M square plus N square कितने के बराबर, 1 के। तो यूनिट वेक्टर यहां से हमारी और क्या हेल्प करेगा, अभी हम इसको आगे देखेंगे। नेक्स्ट चीज आती है डायरेक्शन एंगल। डायरेक्शन एंगल दिशा कोण, ठीक है। उसको कैसे करेंगे डायरेक्शन एंगल दिशा कोण को? डायरेक्शन एंगल होते क्या है? कोई भी वेक्टर अगर 3D में बनाया जाए तो वो तीनों एक्सिस से किसी ना किसी एंगल पर झुका होता है, उन्हीं एंगलों को हम लोग क्या बोलते हैं, डायरेक्शन एंगल। यानी हमारा अगर कोई सदिश है वो एक्स एक्सिस से अल्फा है, वाई एक्सिस से बीटा है, जेड एक्सिस से गामा है, तो इन एंगलों को बोला जाता है डायरेक्शन एंगल। जैसे ये वेक्टर एक्स एक्सिस से एंगल बना रहा है अल्फा, वाई एक्सिस से बीटा और जेड एक्सिस से गामा, तो इन कोणों को बोला जाता है डायरेक्शन एंगल। अब यार इनको कैसे निकालें डायरेक्शन एंगल को? आप एक काम करो, इस वाले ट्रायंगल को, इसको ध्यान से देखना, इस वाले ट्रायंगल में कॉस अल्फा लगाओ, क्योंकि अल्फा एंगल एक्स एक्सिस से बन रहा है। कॉस अल्फा लगाया तो कॉस अल्फा आएगा बेस बाय हाइपोटेनियस, तो A1 upon modulus A. Clear? Hindi English दोनों में चलेगा, कोई दिक्कत ही नहीं है, बाइलैंग्वेज चलेगा सभी सब्जेक्ट में, कोई टेंशन नहीं है। भुवनेश NDA मैथ के लिए इस बैच को कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, लास्ट तक जा रहा है एग्जाम तक, बहुत टाइम है हमारे पास, बिल्कुल स्लो होकर आराम से पढ़ाया जाएगा। तो कॉस अल्फा ये आ गया। इसी प्रकार से अगर कॉस बीटा निकालें तो कॉस बीटा आ जाएगा मेरे पास A2 upon modulus A, और कॉस गामा आ जाएगा मेरे पास A3 upon modulus A. Clear? तो डायरेक्शन एंगल होते क्या है? आपका वेक्टर, आपका सदिश तीनों अक्षों से जो कोण बना रहा होता है उनको डायरेक्शन एंगल बोलते हैं। एक्स एक्सिस से अल्फा, वाई एक्सिस से बीटा, जेड एक्सिस से गामा। कैसे निकालते हैं? कुछ वैल्यूज आ गई हमारे पास cos alpha, cos beta, cos gamma की ट्रायंगल में लगा के। लेकिन जब ध्यान दिया तो भाई ये समझ में आया, ये जो वैल्यू निकल कर आई है क्या ये वही थी जो यूनिट वेक्टर के आगे लिखी हुई है? बिल्कुल। जो ये वैल्यू निकल कर आई है क्या ये वही थी जो यूनिट वेक्टर के आगे लिखी हुई है? बिल्कुल। तो इनको नाम दे दिया गया, इसको L, इसको M और इसको N। देखो ये वही वैल्यू है हमारी जो यूनिट वेक्टर के आगे लिखी हुई थी। आई के आगे क्या लिखा था? A1 upon modulus है, और कॉस अल्फा भी वही निकल के आया। यानी जो भी यूनिट वेक्टर हम बनाते हैं, जब किसी को इकाई सदिश बनाते हैं, तो जो भी IJK के आगे लिखा होता है वो cos alpha, cos beta, cos gamma की वैल्यू होती है, जिनको LMN भी लिख सकते हैं हम लोग। इनके मैग्नीट्यूड का स्क्वायर 1 होता है, ठीक है। और direction angle alpha beta gamma ये क्या होते हैं? ये वो एंगल होते हैं जो वेक्टर हमारा एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस से एंगल बना रहा है। अब फायदा सुनो, यहां से क्या क्या रिजल्ट आपको पता लगे जो NDA, एयरफोर्स, NAVY के तीनों पेपरों में पूछे गए थे पिछली बार डायरेक्शन रिलेटेड क्वेश्चन 3D से।
LMN से क्या रिजल्ट प्रूव कर चुके हैं हम, अगर इसको L, इसको M माने, इसको N, कि भाई ये वो वेक्टर है जिसका मैग्नीट्यूड 1 होगा तो L square plus M square plus N square 1 होना चाहिए, लंबाई का फॉर्मूला। तो LMN आज इसके बराबर है, तो हमको यहां से पता लगा cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma बराबर 1। तो दुनिया का कोई भी वेक्टर अगर एक्स एक्सिस से अल्फा एंगल बना रहा है, वाई एक्सिस से बीटा और जेड एक्सिस से गामा, तो उनके स्क्वायर का सम, कॉस के स्क्वायर का सम कितना होगा बोलो? 1 होगा। क्या कॉस स्क्वायर को 1 minus sine square, 1 minus sine square, 1 minus sine square लिख सकते हैं? तो 3 हो गए, 1 1 1, वो भी 3 हो गए, माइनस के साइन स्क्वायर उधर जाके किसके हो गए? प्लस के, और 3 में से 1 गए 2। तो ये भी एक यूनिवर्सल रिजल्ट है, बच्चों को ये पता होता है, ये नहीं पता होता, आप इसको भी याद रखेंगे कि अगर कोई वेक्टर एक्स एक्सिस से अल्फा बना रहा है, वाई एक्सिस से बीटा बना रहा है और जेड एक्सिस से गामा बना रहा है, तो उनके कॉस के स्क्वायर का सम 1। कोई रटना नहीं है, ये सब हमने सीख लिया है। साइन के स्क्वायर का सम 2, कैसे? कॉस स्क्वायर को 1 माइनस साइन स्क्वायर लिख के तीनों को बदल दो, ये आ गया, 2 रिजल्ट हो गए। तीसरा रिजल्ट सुनो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी बच्चों को नहीं पता होता। पहले में से दूसरे को माइनस कर दो, पहले में से दूसरे को माइनस कर दो, इसमें से इसको घटाओ, cos square alpha minus sine square alpha cos 2 alpha, cos square beta minus sine square beta cos 2 beta, cos square gamma minus sine square gamma cos 2 gamma, एक में से 2 गए माइनस 1। तो भाई किसी भी वेक्टर के लिए ये तीन चीजें आप याद रखोगे, फिक्स होती हैं, कोई नहीं बदल सकता। कॉस के स्क्वायर का सम 1, साइन के स्क्वायर का सम 2 और cos 2 alpha cos 2 beta cos 2 gamma कितना बोलो? -1। दोबारा एक बार रिपीट करते हैं, अगर कभी भी वेक्टर दे रखा है a1i a2j a3k, अगर कोई वेक्टर दे रखा है a1i a2j a3k, तो जो भी I j k के आगे लिखे हुए हैं वो होते हैं डायरेक्शन रेशियो, दिशा अनुपात। दूसरी चीज, अगर हम इनको अंडर रूट में स्क्वायर करके जोड़ दे तो निकल के आ जाती है वेक्टर की length, a1 square plus a2 square plus a3 square, vector की लेंथ। फिर हमने पढ़ा इकाई सदिश, यूनिट वेक्टर। इकाई सदिश क्या होता है? अगर आप वेक्टर को उसी की लेंथ से भाग कर दोगे तो वो वेक्टर की लंबाई एक हो जाएगी, तो उसी को यूनिट वेक्टर, इकाई सदिश बोलते हैं। तो हमने क्या किया, अपने वेक्टर को उस मैग्नीट्यूड से भाग कर दिया, अगर लंबाई निकाली तो लेंथ कितनी निकल कर आई 1। तो वेक्टर था a1i a2j a3k, ये लंबाई थी, उससे भाग किया, ऐसा लिख दिया। अब इसकी लंबाई 1 है तो इसके अंडर रूट के स्क्वायर का सम 1 आना चाहिए, दोनों तरफ स्क्वायर करा तो ये आ गया, तो इसलिए इसको L मान लिया, इसको M मान लिया और इसको N मान लिया। तो यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना होता है? 1 होता है। फिर हमने पढ़ा डायरेक्शन एंगल, दिशा कोण, ये वो होते हैं जो X axis, Y axis, Z axis से एंगल बनाता है, किसके द्वारा? वेक्टर द्वारा। वेक्टर द्वारा तीन एंगल बनाए गए, एक्स एक्सिस से अल्फा, वाई एक्सिस से बीटा, जेड एक्सिस से गामा। जब इस ट्रायंगल में हमने कॉस लगाया, कॉस अल्फा बोलो बेस बाय हाइपोटेनियस, कॉस अल्फा क्या है? Base by hypotenuse. इस तरीके से cos beta A2 by modulus A, cos gamma A3 by modulus A। तो मजे की बात देखो, हमको क्या पता लगी, हमको ये पता लगी जो भी IJK के आगे लिखा हुआ था क्या वही आ गई cos alpha cos beta cos gamma की वैल्यू? बिल्कुल। यानी यूनिट वेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? यूनिट वेक्टर में जो IJK के आगे लिखे होते हैं वही हमारे कॉस अल्फा कॉस बीटा और कॉस गामा की वैल्यू होती है, और इन्हीं को हमने LMN माना था, तो ये LMN। और यूनिट वेक्टर के मैग्नीट्यूड 1 होता है तो L square M square N square 1 के बराबर। LMN की वैल्यू ये रही, तो मैंने लिख दिया L square M square plus N square कितने के बराबर? 1 के। तो किसी भी वेक्टर के कोसाइन के स्क्वायर का सम 1 होता है। 1 minus sine square, 1 minus sine square, 1 minus sine square लिख सकते हैं हर कॉस को। तो 3 हो गए, 3 में से 1 गए 2 आ गया, तो साइन के स्क्वायर का सम 2 होता है, और इसको इसमें से घटा दें तो cos 2 alpha बचा, cos square beta minus sine square beta cos 2 beta, और ऐसे ही cos 2 gamma, एक में से 2 गए -1। तो ये 3 यूनिवर्सल रिजल्ट है किसी भी वेक्टर के। दुनिया में कुछ भी पढ़ लो, लाइन पढ़ो या वेक्टर बोलो, क्योंकि line in 3D itself is a vector. Rekha 3D में क्या है? एक वेक्टर है। फिजिक्स में कैसे बोल देगा? फिजिक्स में बोल देगा यदि कोई फोर्स, फोर्स क्या है? वेक्टर है। यदि कोई फोर्स एक्स एक्सिस से अल्फा, वाई एक्सिस से बीटा, जेड एक्सिस से गामा एंगल बना रहा है, यदि कोई बल एक्स से अल्फा, वाई से बीटा, जेड से गामा एंगल बना रहा है, तो उसके साइन का स्क्वायर का सम बताइए कितना? 2। कॉस के स्क्वायर का सम बताइए 1, cos 2 alpha cos 2 beta cos 2 gamma बताइए -1। इसमें कुछ और चीजें ऐड करते हैं, देखो फिर एक क्वेश्चन से जब इन सारी चीजों को डिस्कस करेंगे तब आप बोलोगे सर बिल्कुल ही क्लियर हो गया वेक्टर का बेसिक्स, हमको कोई प्रॉब्लम ही नहीं आ रही है फिजिक्स और मैथ में अप्लाई करने के लिए, कोई दिक्कत ही नहीं आ रही है। देखो कैसे, जो अब चीज बच गई है उसको और देख लो, डायरेक्शन कोसाइन, दिशा कौश्य। अब ये क्या होता है? बहुत आसान है, कॉस लग रहा है डायरेक्शन के ऊपर, डायरेक्शन होते थे अल्फा बीटा गामा, तो कह रहा उनके ऊपर कोसाइन कॉस लगा दो, तो दिशा कॉस है। तो ये पूछ रहा है आपसे cos alpha cos beta cos gamma का मान, और वो तो आप लोगों ने लिख रखा है ये रहा। तो किसी भी वेक्टर के अगर डायरेक्शन कोसाइन पूछेगा, यानी वो आपसे cos alpha cos beta cos gamma का मान पूछ रहा है, और ये निकल के आ गया आपके पास बड़ी आसान तरीके से। फिर बोलोगे सर ये तो वही है जो IJK के आगे लिखा था। अरे भाई वही तो होना चाहिए, क्यों? क्योंकि कॉस की वैल्यू निकल कर आई है और वही वैल्यू हमारी कॉस की आई थी जब हमने ट्रायंगल में लगाया था। तो direction cosine, unit vector, direction angle, ये तीनों आपस में जुड़े हुई चीजें हैं, कंफ्यूजन बिल्कुल क्रिएट नहीं करनी है। ये तीनों आपस में जुड़ी हुई चीजें हैं। जुड़ी हुई कैसे?
जो भी इकाई सदिश आप बनाते हो वेक्टर को उसके मैग्नीट्यूड से भाग कर कर ये वैल्यू, ये वैल्यू, ये वैल्यू, ये सब cos alpha cos beta cos gamma के बराबर है। यानी कोई आपसे पूछे कि आपका वेक्टर एक्स एक्सिस से क्या एंगल बना रहा है, यानी अल्फा पूछ रहा है, आपका वेक्टर वाई एक्सिस से क्या बना रहा है, बीटा पूछ रहा है, जेड एक्सिस से क्या बना रहा है, गामा पूछ रहा है। तो जल्दी से आप अपने वेक्टर को यूनिट वेक्टर बनाओगे और ये cos alpha cos beta cos gamma के बराबर रख के अल्फा बीटा गामा निकाल लोगे बहुत जल्दी। कोई आपसे बोल रहा है वेक्टर के दिशा कोस से डायरेक्शन कोसाइन बताएं, तो यार ये होता है डायरेक्शन अल्फा बीटा गामा होते हैं, उनके ऊपर कोस लगा रहा है तो कॉस लगा दिया, ये वैल्यू आ गई। यानी डायरेक्शन कोसाइन कुछ नहीं होते, यूनिट वेक्टर के आगे वालों को डायरेक्शन कोसाइन बोलते हैं। बिल्कुल दिक्कोज्या इसी को बोलते हैं इंद्रजीत, दिक्कोज्या इसी को बोलते हैं डायरेक्शन कोसाइन को। क्लियर? तो हमको ये पता लग गया direction cosine cos alpha cos beta cos gamma. तो भाई ये प्रश्न NAVY में आया था इस बार, X axis, Y axis, Z axis में से किसी एक एक्सिस के दिशा कोसे पूछे गए थे और वो NDA से लिया गया था कि NDA में वाई एक्सिस के दिशा कोसे पूछे गए थे। तो आपको पता है डायरेक्शन कोसाइन होते हैं cos alpha cos beta cos gamma. Alpha जो आपका वेक्टर एंगल बना रहा है एक्स एक्सिस के साथ, बीटा वाई एक्सिस के साथ और जेड गामा जेड एक्सिस के साथ। अब ध्यान से देखना, आप मुझे बताओ एक्स एक्सिस खुद के साथ क्या एंगल बनाती है? जीरो। अरे कोई भी लाइन खुद के साथ तो जीरो बनाएगी। एक्स एक्सिस वाई के साथ कितना बनाती है? 90, और जेड के साथ कितना बनाती है? 90। तो अल्फा बीटा गामा पता लग गए, इनके ऊपर कॉस लगा दो, cos 0 1, cos 90 0, cos 90 0। तो लो एक्स एक्सिस के दिक्कोज्य दिशा कोसाइन हमको पता लग गए क्या? 1 0 0। तो कहीं से भी अल्फा बीटा गामा मिल जाए तो कॉस लगा दो, डायरेक्शन कोसाइन दिक्कोज्य पता लग जाते हैं। या फिर कहीं से भी वेक्टर पता लग गया तो उसको यूनिट बना लो, इकाई सदिश बना लो, जो भी आईजेके के आगे उनको लिख दो, वो भी दिशा कोज्य होते हैं। क्यों? क्योंकि ये दोनों ही तो आपस में बराबर होते हैं। देखो बहुत ही आसान रखो चीजों को, जितना याद रख सकते हो, कॉमन चीज है मैथ्स और फिजिक्स की। वाई एक्सिस एक्स से कितना बनाती है? 90, खुद से कितना बनाती है? 0, और जेड एक्सिस से 90, इनके ऊपर भी कॉस लगा दो, कॉस 90 0, कॉस 0 1 और कॉस 90 0, और ऐसी जेड एक्सिस के साथ ये। तो NDA में भी आ चुका है वाई एक्सिस के डायरेक्शन कोसाइन बताओ, तो बच्चे वैसे भी याद रखते हैं, प्रैक्टिकल समझ लिया हमने, 0 1 0। क्लियर? बिल्कुल निशांत, प्रदीप, इंद्रजीत, विवेक, हिमांशु, सब हिंदी इंग्लिश सब में मिलेगा, कोई टेंशन वाली बात है नहीं। हाँ, दिक्कोज्य हिंदी में बोलते हैं और डायरेक्शन कोसाइन इंग्लिश में बोला जाता है वेक्टर्स को। अब आप देखो इन बातों को जब आप अप्लाई करोगे, अब देखो इस क्वेश्चन से कितना कॉन्फिडेंस आने वाला है आपके साथ। ठीक है, एक क्वेश्चन मैथ्स का और एक मिलता जुलता फिजिक्स का क्वेश्चन हम लोग इस वेक्टर में देखेंगे, किस तरीके से हम लोग इस क्वेश्चन को करेंगे ताकि वेक्टर से रिलेटेड क्वेश्चन हमको अब कभी भी प्रॉब्लम ना करें। पहले एक बार वेक्टर से रिलेटेड सारे चीजें दोबारा डिस्कस कर लेते हैं क्वेश्चन को लेके। मान लीजिए एक वेक्टर लिया मैंने आई, plus √2j plus k। तो मेरे को जल्दी जल्दी आंसर करना साथ साथ। पहली चीज, इस वेक्टर की लेंथ, इसकी लंबाई सभी बता देंगे। Under root a square plus b square plus c square, यानी दो लंबाई का वेक्टर है ये, दो लंबाई है इसकी, क्योंकि 4 आ गया, 4 का अंडर रूट 2। दूसरी चीज, आप मेरे को बताएंगे डायरेक्शन रेशियो, दिशा अनुपात। आप बोलोगे सर जो भी IJK के आगे है उन्हीं को लिख दो, उन्हीं को डायरेक्शन रेशियो बोलते हैं। बिल्कुल सही भाई, डिफाइन भी किया गया था। ये वो वैल्यूज होती हैं जो X axis, Y axis, Z axis पर यूज की जाती हैं सदिश द्वारा, वेक्टर द्वारा। तो आई के आगे 1, जे के आगे √2 और के के आगे 1। तीसरी चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट है, सब कुछ यही है, यही सब कुछ घुमाता रहता है क्वेश्चन को इधर से उधर, यूनिट वेक्टर इकाई सदिश। जिसकी समझ में ये आ गया वो कभी नहीं फंसेगा किसी भी एंगल, किसी भी फॉर्मेशन वाले क्वेश्चन में जो वेक्टर को चेंज करके भी की जाए। यूनिट वेक्टर आप बोलोगे सर इसको एक कैप से रिप्रेजेंट किया जाता है। होता क्या है, जब आप वेक्टर को उसकी लंबाई से भाग कर देते हो उसको यूनिट वेक्टर बोलते हैं। क्यों? क्योंकि इसकी लेंथ 1 होती है, ये सब अभी पढ़ा है हमने। तो यार निकाल के देखते हैं कितना आ रहा है। तो अपने वेक्टर को उसी की लेंथ से भाग कर दो। वेक्टर हमें दे रखा है, लेंथ हमारे पास आ गई है कितनी, 2, तो सबको 2 से भाग करा, आया 1/2i। √2 को 2 से किया तो 1/√2j और 1/2k। तो हमारे पास यूनिट वेक्टर निकल के आ गया। आप चेक भी कर सकते हैं, इसकी लेंथ 1 आएगी, इसकी लंबाई 1 आएगी। अब यूनिट वेक्टर क्या क्या करने वाला है वो भी देखो। तीसरी चीज, डायरेक्शन एंगल क्या होते हैं। पेपर में बहुत क्वेश्चन आता है कि भाई आपका वेक्टर एक्स एक्सिस से क्या एंगल बना रहा है, जेड एक्सिस से क्या एंगल बना रहा है, वाई एक्सिस से क्या बना रहा है। प्लेन की तो बात ही नहीं कर रहा अभी, एक्सिस देखो, प्लेन में हमेशा कंफ्यूजन रहती है। 100 में से 99 बच्चे गलत करेंगे और एक छोड़कर आएगा उस क्वेश्चन को, यानी बहुत कम बच्चों का वो क्वेश्चन सही होता है। डायरेक्शन एंगल होते क्या है, ये वो एंगल जो वेक्टर एक्स एक्सिस से बना रहा है, अभी समझाया था फिगर बना के, जो वाई एक्सिस से बना रहा है और जो जेड एक्सिस से बना रहा है। और अभी अभी आप बोलोगे सर ये तो वही वैल्यू होती है क्या, cos alpha cos beta cos gamma, जो यूनिट वेक्टर के आगे लिखा होता है। बिल्कुल सही भाई, जो भी IJK का कोफिशिएंट गुणांक होता है इकाई सदिश यूनिट वेक्टर बनने के बाद वही कॉस अल्फा कॉस बीटा और कॉस गामा होता है। हमने ट्रायंगल भी बना के दिखाया था इसके अंदर। तो यार हम बता सकते हैं हमारा वेक्टर एक्स एक्सिस से क्या एंगल बना रहा है, क्या एंगल बना रहा है, 1/2 कॉस अल्फा की वैल्यू। वाई एक्सिस से क्या एंगल बना रहा है तो कॉस बीटा 1/√2, और जेड एक्सिस से क्या बना रहा है कॉस गामा 1/2। अब आप जल्दी से यहां से देख के बताएं अल्फा बीटा गामा की क्या वैल्यू निकाल सकते हो, बहुत आसान तरीके से बोल सकते हो। कॉस में 1/2 60 डिग्री पर, कॉस में 1/√2 45 डिग्री पर, और कॉस में 1/2 अगेन 60 डिग्री पर। तो आपका पता लग गया। आपसे पूछे ये वाला वेक्टर एक्स एक्सिस से क्या एंगल बना रहा है 60 डिग्री, वाई एक्सिस से क्या बना रहा है 45 डिग्री पाई बाय 4, और जेड एक्सिस से क्या एंगल बना रहा है अगेन 60 डिग्री। फिर हम लोगों ने क्या पढ़ा, डायरेक्शन कोसाइन दिशा कॉस है।
तो डायरेक्शन कोसाइन क्या होते हैं? डायरेक्शन मतलब अल्फा बीटा गामा, कोसाइन मतलब कॉस, तो कॉस को अल्फा बीटा गामा पे लगा दोगे, उन्हीं को डायरेक्शन कोसाइन बोलते हैं, दिशा cos, cos alpha cos beta cos gamma. तो अल्फा बीटा गामा पे बस कॉस लगाना है, ठीक है। और दूसरी भाषा में मैंने बोला भी था, जो भी आई जी के के आगे आ रहे वही तो cos alpha cos beta cos gamma की वैल्यू है, ये लिखी हुई ऊपर ब्लू पेन से, तो इन्हीं को ऐसे ब्रैकेट में लिख के छोड़ दो। तो कॉस अल्फा कितना है, 1/2, 1/√2, 1/2। इसलिए बोल रहा हूं यूनिट वेक्टर ही सब कुछ होता है आपके लिए। डायरेक्शन वगैरह की, एंगल वगैरह की, सबकी टेंशन किसके पास होती है? यूनिट वेक्टर के पास होती है, ठीक है। इंग्लिश का भी डेमो है आज 8:15 बजे, फिजिक्स का डेमो है 6:30 बजे, जुड़िए और मैक्सिमम अमाउंट में आइए, ठीक है। Air force X and Y group के फॉर्म अभी आए नहीं अमन अरमन, अभी सिर्फ आए हैं फॉर्म NAVY AA SSR के, जल्दी से भर दो टाइम के अंदर उसको। एयरफोर्स एक्स वगैरह के जो भी फॉर्म आएंगे वो आपको यहाँ से बता दिया जाएगा, जिस टीचर की क्लास होगी वो आपको इन्फॉर्म कर देगा पहले दिन ही, ठीक है। क्वालिटी इमेज नहीं आ रहा, फोन का डाटा चेक करो, यहाँ से कोई दिक्कत नहीं है, आपके फोन में सर्वर में कुछ प्रॉब्लम है, डाटा वगैरह प्रॉब्लम कर रहा है। तो यार एक वेक्टर के बारे में बहुत बेसिक सी चीजें हम लोगों ने सीखी है। अब हम इसको देखो कैसे करेंगे, 3-4 क्वेश्चन आपकी हवा उड़ा देंगे एकदम, बेसिक से क्वेश्चन होंगे, सब कुछ पढ़ लिया हम लोगों ने, फिर भी प्रॉब्लम करेंगे, ठीक है। देखो किस बारे में बात कर रहा हूं, मान लो ये क्वेश्चन दोनों में आ चुका है, फिजिक्स में और मैथ्स में। फिजिक्स में सिर्फ फोर्स लगा देता है वेक्टर के ऊपर तो फिजिक्स का क्वेश्चन बन गया, मैथ्स में सिंपली वेक्टर भी बोल देता है। क्वेश्चन ध्यान से देखना, अ वेक्टर अ फोर्स, वेक्टर को फोर्स से रिप्लेस कर देते हैं, फोर्स दे दिया I minus √2 j plus k makes an angle alpha beta gamma with coordinate axis। तो NAVY का क्वेश्चन है ये, और सेम NDA और एयरफोर्स में पूछा गया था, बस फोर्स की जगह वेक्टर दे दिया था। यदि कोई बल हमारा अक्षों के साथ अल्फा बीटा गामा कोण बनाता है, बल दे रखा I minus √2 j plus k, ठीक है, I minus √2 j plus k, तो पूछा था, तो हमसे पूछा था tan square alpha plus tan square beta plus tan square gamma, Tan square beta alpha plus tan square beta plus tan square gamma कितना होगा। अभी आप लोग बोलोगे सर आपने तो सिर्फ तीन रिजल्ट ही पढ़ाए थे। कौन से तीन रिजल्ट? पहला cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma is 1, always true. Sin square alpha plus sin square beta plus sin square gamma is 2, always true. First को सेकंड में से माइनस किया, cos 2 alpha plus cos 2 beta plus cos 2 gamma minus 1। Sir ये तीनों रिजल्ट हमको याद है, ये आए भी थे पेपर में, बच्चे बोल रहे हैं। बट ये सब तो हम कैसे करें, 10 तो आपने नहीं पढ़ाया, या 10 होता भी नहीं है, हमने किसी किताब में नहीं देखा। अरे जो चीज नहीं होती है तो वो उसने घुमा के पूछी है, खुद करो आप सॉल्व। तो अगर कोई बल तीनों अक्षों से अल्फा बीटा गामा कोण बनाता है तो इसकी वैल्यू पूछ रहा है tan square alpha plus tan square beta plus tan square gamma कितना होगा। तो भाई आप एक काम करिए, अपने फोर्स को F मान लीजिए, I minus √2 j plus k। आप मुझे ये बताओ अल्फा बीटा गामा अगर डायरेक्शन एंगल है तो किसी भी वेक्टर को अगर यूनिट बना दें तो जो भी आई जे के के आगे है क्या अल्फा बीटा गामा मिल जाते हैं, कोण तो मिलते हैं ना। तो आपको कुछ नहीं करना था, आपको अपने फोर्स को यूनिट बनाना था, इकाई बनाना था। इकाई कैसे बनेगा? मैग्नीट्यूड से भाग कर कर। मैग्नीट्यूड क्या है? एक लाइन में हो जाएगा, 1 का स्क्वायर √2 का स्क्वायर 2, 1 का स्क्वायर 1, 4, 4 का अंडर रूट 2। तो आपने अपने वेक्टर को 2 से भाग कर दिया, √2 को 2 से करो ताकि इकाई सदिश बनाया जा सके, 1 को 2 से करो। तो फोर्स जो उसने दिया था हमने उसको यूनिट बना लिया, इकाई बना लिया। अब आप बोलोगे सर जो भी आई जे के के आगे लिखा है वो तो cos alpha cos beta cos gamma है, बिल्कुल सही। कॉस अल्फा 1/2 है, कॉस बीटा -1/√2 है और कॉस गामा फिर से 1/2 है। तो यार यहां से एंगल निकालने में कोई दिक्कत नहीं है। कॉस में 1/2 60 डिग्री पर, कॉस में -1/2 नेगेटिव आ रहा है सेकंड क्वाड्रेंट, 180 माइनस 35 45 135 डिग्री, और कॉस फिर 1/2 60 डिग्री पर। अब जिसको अल्फा बीटा गामा मिल गए उससे टेन पूछ लो, सेक पूछ लो, कॉसेक पूछ लो, कोई दिक्कत ही नहीं है। बच्चे क्या प्रॉब्लम सोचते हैं, बच्चे सोचते हैं सर रिजल्ट तो 2-3 ही ट्रू होते हैं, 10 तो होता ही नहीं है। तो भाई आप बेसिक्स पे जाओ, किसी भी वेक्टर को यूनिट बनाओ, कुछ भी नहीं समझ में आता है वेक्टर से, कुछ भी क्लियर नहीं है, बेसिक्स होते हैं वेक्टर के, आप उसको यूनिट बना के उसके एंगल डायरेक्शन सब पर काम कर सकते हो। यूनिट बनाना पड़ेगा वेक्टर को। तो यूनिट बनाने के बाद हमको जो भी आई जे के आगे मिलते हैं वो cos alpha cos beta cos gamma और अल्फा बीटा गामा की वैल्यू मिल गई हम लोगों को। और अब वैल्यू मिल गई तो कोई दिक्कत ही नहीं है। पूछ रहा था tan square alpha plus tan square beta plus tan square gamma, तो tan 60 √3 का स्क्वायर 3, tan 135 -1 -1 का स्क्वायर 1, और tan 60 फिर √3 √3 का स्क्वायर 3, 3 3 6 और 1 7। तो कितना आसान क्वेश्चन था। तो यदि कोई वेक्टर आपको दे रखा हो और उसके एंगल की cos sin cos 2 alpha इनके अलावा और कुछ भी पूछ ले, टेन में कॉट में सेक में कोसेक में, तो भाई किसी भी वेक्टर को यूनिट बना लो, उसके आई जे के आगे वाले उठा लो, किसके बराबर रख दो कॉस के, वहां से अल्फा बीटा गामा निकाल लो, जो पूछ रहा है उसको बता दो। अब क्वेश्चन मैथ में आए फिजिक्स में आए, क्या दिक्कत आ रही है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है।
ठीक है, आज डेमो की क्लास 1.5 घंटे के आसपास चलेगी। रेगुलर क्लास आपकी दोनों बैचेस में 3-3 घंटे होगी और इंग्लिश कॉमन चला करेगी बच्चों की 9:30 से 11। एक्स ग्रुप की क्लास 8 से 11, वाई की 9:30 से 12:30। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो वेक्टर के हमारे बेसिक्स का। बच्चे बोलते हैं सर हम सीख गए, हमारे बेसिक्स क्लियर हो गए, थोड़ा सा ऊपर लेवल ले जाओ। अरे ऊपर जाने से पहले एक क्वेश्चन देखना, अगर क्लियर हो गए बेसिक्स, कौन बताएगा देखते हैं। Find the angle made by vector, vector है i plus j plus √2 k with yz plane. बहुत सिंपल सा क्वेश्चन कि ये सदिश जो आपके सामने वेक्टर दिख रहा है वो yz तल से, yz plane से क्या एंगल बना रहा है। ऑप्शन मैं लिख ही देता हूं इसके, options are available pi by 6, pi by 3, pi by 4, pi by 2। तो ये देखो वही क्वेश्चन है जो मैंने बोला कि 99% बच्चे इसको गलत करते हैं, है कुछ भी नहीं लेकिन लैक ऑफ बेसिक्स। अब आप बोलोगे सर ऐसा हमने तो वेक्टर पूरा पढ़ लिया, ऐसा कोई क्वेश्चन ही नहीं देखा हमने, और है बहुत आसान, देखने में क्या लग रहा है एक वेक्टर का सिर्फ एंगल पूछा जा रहा है प्लेन के साथ, तो क्यों नहीं बता पा रहे हैं? यानी आपको उस तरीके से पढ़ाया नहीं जाता जिसके लिए आपको तैयार किया गया एग्जाम्स के लिए। इसलिए यहां से आपको बेस्ट से बेस्ट चीजें मिलेंगी जो भी एग्जाम में है। हर्ष बिल्कुल क्लास लाइव है, एकदम लाइव। ठीक है, तो हमें क्या बताना है, find the angle made by vector with YZ plane. संदेश द्वारा YZ तल से बनाया गया कोण बताइए। अब आप बोलोगे सर हम ये एंगल तो बता सकते हैं कि वेक्टर एक्स एक्सिस से कितना बना रहा है, वाई एक्सिस से कितना बना रहा है, जेड एक्सिस से कितना बना रहा है। आशु गलत आंसर, महावीर गलत आंसर, 99% वाले क्राउड में आ गए तुम दोनों। हम ये तो बता सकते हैं कि ये वेक्टर एक्स एक्सिस से कितना बना रहा है, वाई एक्सिस से कितना बना रहा है, जेड एक्सिस से। ये तो अभी अभी सीखा, किसी भी वेक्टर को यूनिट बना दो पता लग जाता है कितना एंगल बना रहा है। तो √2 वही अगेन कितना मैग्नीट्यूड, दो, दो से भाग करेंगे तो 1/2 आई, 1/2 जे, √2 को 2 से किया 1/√2 के। तो आप जल्दी से मुझे ये बता दोगे सर एक्स एक्सिस से एंगल बन रहा है 60 डिग्री, अरे बिल्कुल सही है। वाई एक्सिस से एंगल बन रहा है 60 डिग्री और जेड एक्सिस से एंगल बन रहा है 45 डिग्री।
तो ये मैंने पूछा ही नहीं था आप लोगों से। अगर मैं पूछता ये संधि से एक्स से कितना बना रहा है तो 60 डिग्री बिल्कुल सही, वाई से कितना बना रहा है 60 डिग्री बिल्कुल सही, कॉस की वैल्यू, जेड से कितना बना रहा है 1/√2 45 बिल्कुल सही। आपसे पूछा गया था ये वेक्टर वाई जेड प्लेन से कितना एंगल बना रहा है। तो पहले मैं एक्सप्लेन करूंगा, फिर एक लाइन में आपको करना बताऊंगा कैसे करेंगे। आंसर सभी ने गलत देने शुरू कर दिए। पाई/3 कहां से आ जाएगा भाई, देखो इधर, अब पाई/3 गलत है तो पाई/6 करने लग जाओ। ध्यान से देखना, इसको समझना, पेपर में तो एक लाइन में कर दोगे, पहले समझो ग्राफ से इसको। हर चीज का फिजिकल रिप्रेजेंटेशन बहुत जरूरी है। मान लीजिए ये वाई एक्सिस है और ये जेड एक्सिस है, तो इन दोनों ने मिलकर बनाया वाई जेड प्लेन। क्लियर है? तो वाई जेड तल का निर्माण हो गया, किस किस एक्सिस ने बनाया, वाई ने और जेड एक्सिस ने। अब हमने एक वेक्टर दे रखा है, वेक्टर है i plus j plus √2 के। तो पूछ रहा है ये वेक्टर वाई जेड प्लेन से क्या एंगल बनाएगा, इसकी डिमांड है इस एंगल की कि ये वेक्टर वाई जेड प्लेन से क्या एंगल बनाएगा। ये एंगल पता लग जाए कहीं से तो काम हो जाए। चलो ठीक है, वाई और जेड प्लेन पर कौन सी एक्सिस परपेंडिकुलर होती है? अब आप बोलोगे सर एक ही एक्सिस होगी, कौन सी? X axis. X axis का काम क्या होता है? वाई जेड पे परपेंडिकुलर होना, वाई का एक्स जेड पे परपेंडिकुलर होना, जेड का एक्स वाई पे, क्योंकि ये म्यूचुअली परपेंडिकुलर हमारा 3D system होता है। तो वाई और जेड पे अगर कोई भी एक्सिस परपेंडिकुलर होगी, कौन सी एक्सिस होगी? X axis. तो यार X axis Y Z plane से एंगल बनाएगी 90 डिग्री का, ठीक है। ये हमारा वेक्टर है, और जबकि वेक्टर हमारा एंगल बना रहा है वाई जेड प्लेन से थीटा, ये बना रही है पूरा 90, तो ये कितना बचा? 90 माइनस थीटा। या उल्टा पढ़ लो, उल्टा कैसे पढ़ोगे आप इस चीज को कि अगर ये वाला वेक्टर एक्स एक्सिस से एंगल बना रहा है थीटा और एक्स एक्सिस इस प्लेन से बना रही है 90, तो ये एंगल कितना बोलो? 90 माइनस थीटा, क्योंकि ये पूरा थीटा, ये पूरा 90, ये थीटा, तो ये कितना? 90 माइनस थीटा। तो यार हम बड़े आराम से निकाल सकते हैं। कैसे? अगर वाई जेड प्लेन से एंगल पूछा है तो ये पूछ रहा है वो मेरे से, मैं कहीं से थीटा निकाल दूं, 90 में से माइनस कर दूं, आ जाएगा। थीटा किसके साथ? एक्स एक्सिस के साथ। तो अभी अभी तो किया था ये क्वेश्चन, एक्स एक्सिस से एंगल निकालने के चक्कर में इसको यूनिट वेक्टर बनाना पड़ा था, और जैसे इसको यूनिट वेक्टर बनाया था तो एक्स एक्सिस के आगे वाली वैल्यू कितनी आ गई थी? 1/2, और कॉस में 1/2 कितने पर बोलो? 60 डिग्री पर। कॉस में 1/2 कितने पर बोलो? 60 डिग्री पर। तो मुझे ये पता लग गया था मेरा वेक्टर एक्स एक्सिस से 60 डिग्री का एंगल बना रहा है। तो अगर वेक्टर एक्स एक्सिस से 60 डिग्री का बना रहा है तो ये कितना बचा? 90 माइनस 60, 90 में से 60 गए बोलो 30 डिग्री। क्लियर? कितना आया बोलो? 30 डिग्री। तो अब इसको बहुत सरल भाषा में समझ लो, क्योंकि ये तब आपके लिए पॉसिबल ही नहीं है पेपर में करना कि आप ऐसे करके कोसाइन को बना के फिर 90 में से घटाओ। तो अगर आपका एंगल कभी भी एक्सिस से पूछा जाए वो तो बहुत ही आसान है। कैसे? आप अपने वेक्टर को यूनिट बनाओगे, बार बार जो मैं चीज रिपीट कर रहा हूं उसी को, क्योंकि इंपॉर्टेंट है यूनिट वेक्टर।
कैसे बनाएगा? मैग्नीट्यूड से भाग कर कर, और जो भी अब हमारे आगे लिखा होगा वो एंगल आ जाएगा। एक्स एक्सिस के साथ वाला एंगल आएगा हमारा कितना भाई, 60 डिग्री, क्योंकि कॉस 1/2। वाई एक्सिस के साथ भी एंगल जो हमारा आएगा वो भी 60 डिग्री, और जेड एक्सिस के साथ जो भी पूछा जाएगा वो 1/√2 45 डिग्री। यानी हमारे पास ये पता लग चुका है कि हमारा vector X axis, Y axis, Z axis से क्या एंगल बना रहा है। लेकिन अब बात कर लेते हैं प्लेन की। अगर पूछे एक्स वाई प्लेन से क्या एंगल बनाएगा, वाई जेड प्लेन से क्या एंगल बनाएगा और एक्स जेड प्लेन से क्या एंगल बनाएगा वेक्टर, तो बहुत आसान है। अब देखो क्या करना है। हमने किससे पूछा था आपसे, वाई जेड प्लेन से ये संदेश क्या एंगल बनाएगा। तो जब भी जिस प्लेन से पूछा जाए, किससे पूछा है, वाई और जेड से, आप उसी को कट कर दोगे। जिस प्लेन से एंगल पूछा जाएगा वेक्टर का, आप उसी को कट कर दोगे। बिल्कुल बिल्कुल, जो बच्चे पहले पढ़ चुके हैं उन सभी को ये बैच लेना है, अगर आपके सिलेक्शन में कहीं प्रॉब्लम आई है तो ठीक है। मैथ्स में भी अब हमारे पास टाइम है बहुत सारा, तो हम लोग इसको आराम से कर सकते हैं। बहुत टाइम है हमारे पास मैथ्स में, तो कोई खींचता नहीं है। NDA वाले सभी बच्चे इस बैच को परचेज करें, मैथ्स वैथ्स इंग्लिश सब मिल रही है आपको इसके अंदर, ठीक है। तो यार कभी भी प्लेन के साथ एंगल पूछे कि वाई जेड प्लेन के साथ क्या एंगल बनाएगा वेक्टर, तो आप वाई को भी कैंसिल कर दो यानी जेड को, और के को भी, जेड को भी कैंसिल कर दो यानी के को, ये चले गए। अब आपको क्या दिख रहा है, बस 1/2, और इसको साइन में बताओ कितने पर होता है 1/2। आप बोलोगे सर साइन में 1/2 30 डिग्री π/6 पे होता है, तो वही आंसर है आपका, ठीक है। तो प्लेन के साथ सिंपल सा फंडा है, जिस प्लेन के साथ बोले उन दोनों को कैंसिल कर कर दूसरे में साइन वगैरह देख लेंगे। जैसे मान लो एंगल पूछ रहा है किससे, एक्स वाई प्लेन से, तो आप एक्स को कैंसिल करोगे, वाई को कैंसिल करोगे, एक्स वाई उड़ गया, क्या बचा जेड, और 1/√2 को कॉस में नहीं प्लेन के केस में साइन में देखेंगे, तो 1/√2 साइन में कितने पर बोलो, 45 डिग्री पर। मान लो पूछ रहा है एक्स जेड प्लेन से क्या एंगल बनेगा, तो एक्स को कैंसिल करेंगे, जेड को कैंसिल करेंगे, फिर से क्या बच गया 1/2, और 1/2 साइन में कितने पर बोलो, 30 डिग्री पर, ठीक है। तो हम अब ये सीख गए कि हमारा वेक्टर एक्सिस के साथ, अक्षों के साथ क्या एंगल बनाता है, वो भी एक लाइन में पता लग गया। यूनिट बनाने के बाद cos alpha, cos beta, cos gamma निकल गए, और हमारा वेक्टर प्लेनों के साथ कितने झुकाव पर होता है, किस एंगल पर टिल्ट होता है, वो भी निकाल लिया। मैं रिपीट कर देता हूं जो लोग लेट आए, गुरुदेव लाजवाब पढ़ाते हो तो जुड़े रहो भाई, सिलेक्शन लेना है लाजवाब पढ़ने से। सारे फैकल्टीज यहाँ पर ऐसे, मैं यही तो बोल रहा हूँ, देखो मैंने शुरू में जो बोला, जो बच्चे लेट में जुड़े हैं, आपको अगर हर चीज इस लेवल की प्रोवाइड कर दी जाए तो बताओ कहाँ सिलेक्शन रुकेगा, कहीं पर भी नहीं। और कहीं भी किसी यूट्यूब पर, किसी चैनल पर या कहीं ऑफलाइन कोचिंग में जो बच्चे दूर हैं कहीं जाने की जरूरत नहीं है। दिल्ली वाले बच्चों को थोड़ा ये होता है कि सर आपको देखना है, आपसे साथ में पढ़ना है सामने से, तो आपका मोस्ट welcome है, आप आ सकते हो यहाँ पर।
इस बार पूरी इतनी तगड़ी स्ट्रेटेजी है हमारे पास इन 6 पेपरों की। इस बार जो डिफेंस में होंगे 2020 के अंदर 6 पेपर कौन से? 2 air force X and Y group के, 2 NAVY AA SSR के, 2 NDA के, और MR वगैरह भी इसमें ऐड कर लो, ठीक है। हाँ, तो आप देखो 7-8 पेपर के लिए क्या फीस ली जा रही है, 999 999। तो भैया ये सिर्फ इसलिए ताकि सब बच्चे इंडिया में इस चीज को अवेल कर पाए और देख पाए कि कहाँ पागल बनाया जाता है और कहाँ पढ़ाया जाता है। एज वगैरह का ARK whatever your name, मेरे को अभी नहीं पता क्या पंगा है। मैं थोड़ा सा एज वगैरह का रिगार्डिंग वीडियो बना देता हूँ यूट्यूब चैनल पर अपने the coach पर। आप लोग मेरी फेसबुक पर चले जाना Neeraj Singh Baisla करके। हाँ, फी बिल्कुल सही है। तो उस पर हम एज रिगार्डिंग या जो भी नोटिफिकेशन आने वाली है, जो भी है एग्जाम के लिए, वो सब आ जाएगा। सर बहुत कम फीस है। हाँ तो कम फीस पता है लिमिटेड टाइम के लिए, फिर तुम लोग फोन करोगे सर 3000 हो गई है, पैसे कम करा दो। देखो गॉड वॉड तो नहीं, मैथ के गॉड, ये तो मैथ गॉड वाली बात नहीं है। मैथ के गॉड कल खत्म हो गए, आप लोगों को सबको मिल गई होगी न्यूज़, ठीक है। तो वो बड़ा दुखद समाचार थे हमारे लिए। तो ये तुम लोगों का प्यार है जो तुम लोग ये इतने बड़े बड़े टाइटल दे देते हो। सर साइन में क्यों देखा? हाँ ये पूछा करो ना, ये अच्छी चीज पूछने वाली। भैया साइन में इसलिए देखा, कभी भी दो वेक्टरों के बीच में एंगल निकाला जाता है तो कोसाइन लगाया जाता है। ध्यान से सुनना जिसने क्वेश्चन पूछा है। और अभी आपने देखा था ये एंगल थीटा है और ये आया 90 माइनस थीटा। तो दुनिया में मैथ के फॉर्मूले बदल थोड़ी जाएंगे, कोई रटवा देगा साइन देखा करो तो वो आपका पागल बना रहा है। आपका दुनिया भर में जिंदगी भर फॉर्मूला कॉस ही रहेगा। तो यहाँ पे लगा तो भी कॉस, यहाँ पे लगा तो भी कॉस। बट बेटा ये बताओ कॉस 90 माइनस थीटा होता कितना है? Sine theta. तो वो अपने आप ही साइन थीटा बन गया। गुरुदेव मार्केट में सब लूट रहे हैं, 25,000 में पड़ा था। हाँ तो देखो 25,000 में, और यहाँ देखो 999 में। आप खुद से देखो ना, घर बैठे हुए ना आपका कोई किराया लगेगा, ना फालतू का खर्चा, ना घूमना घुमाना कहीं। बोर्ड एग्जाम तक सिलेबस खत्म हो जाएगा क्या? बड़े आराम से। बोर्ड एग्जाम से पहले ही भाई, फरवरी में हमारा पेपर है, बोर्ड कब होंगे? मार्च के अंदर। फिजिक्स का भी अपने जैसा लाइए सर। अरे भैया ले आए आप, 6:30 बजे जुड़ना, सब लेके आ चुके हैं, ठीक। तो देखो इधर आगे चलते हैं। तो हम लोग समझ गए ना, अगर हमारा कभी भी प्लेन से पूछे कि ये वाला vector X Y Y Z plane से क्या एंगल बना रहा है, वाई को काटो, जेड को काटो, और जो बच गया उसको साइन में ढूंढो। 1/2 साइन में कितने पर? 30 पे, खत्म। ये वाला वेक्टर एक्स एक्सिस से कितना बना रहा है, तो एक्स के आगे कितना है 1/2, उसको कॉस में कितने पर? 60 पर। कितना आसान है।
नेट खत्म हो जाएगा। देखो ये कोई कैसे कैसे बहाने बता रहे हो भाई तुम, तब खत्म नहीं होता जब यूट्यूब करते रहते हो, दुनिया भर के नेहा कक्कर टोनी कक्कर को सुनते रहते हो। वैसे भी यहाँ पर वीडियो की क्वालिटी को मेंटेन कर पाए कि बच्चों का डाटा ना हो, उस पर काम शुरू कर दिया गया है। तो होपफुली बीच सिलेबस में शायद वो सब चीज़ें भी आपको मिल जाएं कि कम डाटा में आप कई बार वीडियो देख पाएं, तो वो काम भी यहाँ शुरू कर दिया गया है। ठीक है, देख लो एक बार और किसी को डाउट है अगर इस क्वेश्चन में। 3i plus 2j plus 6k, find the angle made by vector, या theta is the angle made by vector with xz plane, find tan theta। तो बहुत आसान है, देखो इधर ये सब घुमाने वाले क्वेश्चन है जो बच्चे बोलते हैं सर वेक्टर ज्योमेट्री सब पढ़ के गए थे नहीं हो पाया क्वेश्चन। अब देखो कहाँ नहीं हो पाएगा, सब कर लेंगे इस क्वेश्चन को जितने भी बच्चे सामने बैठे हैं। आपके सामने एक वेक्टर दे रखा है और बोल रखा है वो वेक्टर थीटा कोण बना रहा है किससे, एक्स जेड तल से, तो कह रहा है टेन थीटा बता दो। तो भाई एक काम करो, पहले यूनिट तो बनाना पड़ेगा, यूनिट बना लो, इस वेक्टर को नाम दे देते हैं ए वेक्टर। इकाई बनाने के लिए मैग्नीट्यूड से भाग करना पड़ेगा, 36 9 45 4 49, अंडर रूट बोलो 7, तो इकाई सदिश बन गया। अगर अक्षों के साथ पूछता तो बड़ी जल्दी बता देते, एक्स एक्सिस से एंगल बन रहा है cos alpha 3/7, cos beta 2/7, cos gamma 6/7। लेकिन उसने गड़बड़ कर दी, किससे पूछ लिया, तल से। अगर तल से पूछ रहा है एक्स जेड प्लेन से तो एक्स को काटो, जेड को काटो और जो बच गया उसको साइन में लिखो। तो भाई वो एंगल थीटा बोल रहा है तो साइन थीटा 2/7। साइन पूछा, टेन पूछा, साइन पूछा। टेंथ की बेसिक ट्रिग्नोमेट्री में चले जाओ, राइट एंगल ट्रायंगल में सबको आती है, ठीक है। तो जो बच्चे ट्रिग्नोमेट्री का डेमो देखना चाहते हो तो Neeraj Singh Baisla ट्रिगो लिख देना, वीडियो आ जाएगी। RYP channel Rakesh Yadav reader publication पर ट्रिग्नोमेट्री का भी वीडियो अवेलेबल है। तो साइन थीटा कितना भाई, 2/7। पाइथागोरस लगा दें, 49 में से 4 गए कितने, 45। 45 को क्या लिख सकते हैं आप लोग, 9 पंजे 45, 3√5। और टेन थीटा पूछा था ना उसने, तो टेन थीटा बताओ, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, लंब बटे आधार। तो ये आ गया आपका आंसर 2/3 √5। प्रैक्टिस सेट वगैरह सब मिलेगा क्योंकि टाइम है इस बार हमारे पास।
गुरुदेव अगर आप पहले मिल गए होते तो हमारा सिलेक्शन हो गया होता। अरे ऐसा कुछ नहीं है, देखो जब जागो तब सवेरा है, तुम वहां से मेहनत करो, हम यहां से मेहनत करते हैं। और इस बार प्योरली काम सिर्फ सिलेक्शन ओरिएंटेड रहेगा, कोई फालतू की बातें नहीं, कोई कुछ नहीं। आइए पढ़ते हैं, सिलेक्शन लेते हैं और मंच पर आओ सिलेक्शन के बाद, ठीक है। तो अगर तुम लोग गुरु को गुरु मानते हो तो गुरु दक्षिणा यही है हमारी कि आप सिलेक्शन दीजिए। आगे चलते हैं वेक्टर्स में। बिल्कुल बेसिक्स हम लोगों ने खत्म कर लिया है। फोर्स वगैरह के रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछ ले, अल्फा बीटा गामा के रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछ ले, वो हमारा एकदम क्लियर हो गया है। तो ये सब बातें नहीं पता होंगी पेपर में, प्रॉब्लम बिल्कुल ही होगी। क्यों नहीं होगी बताओ? पेपर में आया था if direction cosine of x axis, y axis and z axis, Hindi में यदि x अक्ष, y अक्ष और z अक्ष के दिक् कोज्य क्या है, L1 M1 N1, L2 M2 N2 और L3 M3 N3। यदि x अक्ष, y अक्ष, z अक्ष के दिक् कोज्य डायरेक्शन कोसाइन आपके सामने लिखे हुए हैं तो आपको क्या बताना था, L1 plus L2 plus L3 M1 plus M2 plus M3 minus N1 plus N2 plus N3। तो देखने में बहुत बड़ा, बच्चे बोलते हैं सर NAVY में आ गया था ये, कैसे क्या करना था। अरे अभी तो पढ़ा हमने एक्स अक्ष के दिशा को से डायरेक्शन कोसाइन क्या पढ़े, 1 0 0, वाई एक्सिस के 0 1 0 और जेड एक्सिस के 0 0 1। तो वैल्यू आ गई, रख दो वैल्यू की क्वेश्चन था। तो जितना लेंथी आपको डाटा दिया जाता है उतना ही छोटा क्वेश्चन होता है। NDA के हाई लेवल के क्वेश्चन इस बार समय है, बड़े आराम से फरवरी तक सब कवर करा दिया जाएगा। क्वेश्चन करते टाइम बता दिया जाएगा कौन सा एयरफोर्स में आया था, कौन सा NAVY में आया था, और ये NDA ओरिएंटेड है। हाँ सागर, जिनका स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है उन सबको लाइव लाकर 20-25 लड़के हैं अभी जीडी वगैरह में वो लोग इन्वॉल्व हैं, तो 10-15 दिन के अंदर उन सबको लाइव लाया जाएगा। जनवरी लास्ट में मोस्टली कंप्लीट हो जाएगा विकास सिलेबस। तो ऐड कर देते हैं L1 L2 L3 को 1 0 0 1, M1 M2 M3 0 1 0 1 और 0 0 1 1। इससे ये बोलो कैंसिल, 1 ही आंसर आ गया। क्लियर? तो ये एक छोटी सी चीजें क्या थी हमारी, बेसिक्स थी वेक्टर को लेकर।
हाँ, 18 अप्रैल 2020 NDA वाला एग्जाम को लेकर भी टारगेटेड है ये बैच, तो ज्यादा से ज्यादा संख्या में जुड़े। 18 तारीख को जो पहली क्लास आएगी हमारी। वेक्टर्स की दूसरी चीजें, डॉट प्रोडक्ट, सबसे ज्यादा क्वेश्चन एग्जाम में इसी से आते हैं, डॉट प्रोडक्ट से। ठीक है, कि दो वेक्टरों का डॉट प्रोडक्ट क्या है, क्या है, क्या नहीं है, किस तरीके से किया जाए। देखो इधर, अगर एक वेक्टर की दूसरे वेक्टर से डॉट किया जाए तो आंसर आता है mod of A mod of B cos theta, यानी लंबाई लंबाई और थीटा। थीटा क्या है भाई? Theta is the angle between A and B vector. Theta is the angle between A and B vector. तो डॉट प्रोडक्ट को हम ये भी कह सकते हैं क्या, जो इस तरफ आया उसमें कहीं से भी आई जे के वगैरह कुछ भी नहीं था, ये लंबाई थी यानी कोई स्केलर नंबर था, ये लंबाई थी ये भी कोई स्केलर नंबर था, और कॉस की वैल्यू -1 से 1। तो यार यहाँ कोई आई जे के यानी वेक्टर जैसी चीज नहीं आती। तो डॉट प्रोडक्ट का दूसरा नाम होता है स्केलर प्रोडक्ट, हिंदी में अदिश गुणन। हिंदी में क्या? अदिश गुणन। तो दो वेक्टर के डॉट प्रोडक्ट को हम लोग स्केलर प्रोडक्ट भी बोलते हैं। दो वेक्टर के डॉट प्रोडक्ट को स्केलर प्रोडक्ट भी बोलते हैं। कृष्ण स्टार्टिंग से देखना वीडियो, अभी आए हो तो इसलिए लग रहा होगा थोड़ा स्पीड ज्यादा है। शुरू में 3-3 4-4 बार एक्सप्लेन की गई हैं चीजें। हाँ, मैथ की क्लासेस डेली होंगी, फिजिक्स की डेली होंगी, इंग्लिश की डेली होंगी। सर अब की बार एग्जाम में ऐसा लगा कि पेपर आप ही बना के आए थे। तो देखो वो सिर्फ एक्सपीरियंस होता है जो हम लोग शेयर करते हैं आपके ऊपर, और आप लोग बोलते हो सर वही आया जो आपने पढ़ाया, तो वो सिर्फ एक्सपीरियंस है, 6-7 साल का एक्सपीरियंस पढ़ा पढ़ा के जो हो गया उसकी वजह से ये गैस हो जाता है पेपर में क्या आएगा क्या नहीं आएगा। ठीक है, देखो इधर तो ए डॉट बी आ गया, mod A mod B cos theta. Theta क्या है? दो वेक्टर के बीच का एंगल, ये दोनों लंबाई है, यानी इसको स्केलर प्रोडक्ट अदिश गुणन कहते हैं क्योंकि इसमें कहीं भी आई जे के नहीं आता। दूसरी चीज, तो क्या बी डॉट ए भी यही आना चाहिए? देखते हैं, बी डॉट ए को सॉल्व किया, मॉड बी मॉड ए और कोसाइन माइनस थीटा। क्यों भाई? ए से बी गए तो एंटी क्लॉकवाइज, बी से ए आए तो क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज में एंगल चेंज हो जाएगा, इधर प्लस थीटा इधर माइनस थीटा। तो सॉल्व किया mod B into mod A और कॉस माइनस थीटा, बोलो कॉस थीटा क्योंकि कॉस फोर्थ क्वाड्रेंट में पॉजिटिव। तो यार ये दोनों तो सेम आ गए, तो यहां से एक नई एप्लीकेशन बन गई। क्या ए डॉट बी कितने के बराबर होता है? बी डॉट ए के। इसको बोलते हैं कॉम्यूटेटिव, बिल्कुल भाई। तो डॉट कॉम्यूटेटिव लॉ फॉलो करता है, बिल्कुल करता है। तो ए डॉट बी कितने के बराबर होता है बोलो? बी डॉट ए के। ठीक है, हाँ कल तक फी, कल आज से स्टार्ट होगी और कुछ लिमिटेड टाइम तक फी 999 रहेगी, जल्दी से जल्दी अवेल कर लो, उसके बाद बढ़ने की संभावना है।
ठीक है, ए डॉट बी कितना आ गया, बी डॉट ए के बराबर, कॉम्यूटेटिव लॉ। नेक्स्ट, अगर हम किसी वेक्टर का डॉट किसी वेक्टर के साथ कर रहे हैं और जीरो निकल के आ गया, तो इस पे चर्चा करते हैं क्या क्या हो चुका होगा। तो यार दो वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट जीरो आ रहा है, जीरो आने के कारण है इसको जीरो लिख दो, और तीन नंबर जीरो हो गए, तीन नंबर जीरो हो गए, या तो ए जीरो होगा क्योंकि वेक्टर का मैग्नीट्यूड जीरो कब होगा, जब खुद वेक्टर जीरो होगा, क्योंकि लंबाई जीरो हो ही नहीं सकती जब तक वेक्टर जीरो ना हो। या तो बी वेक्टर जीरो होगा, या फिर कॉस थीटा जीरो होगा। थीटा जीरो कब होता है, जब थीटा पाई बाई 2 होता है। तो ए डॉट बी के जीरो होने के तीन कारण है, क्या बोलो, A vector zero, B vector zero, या कोण 90 डिग्री हो। फिजिक्स इंग्लिश क्वालिफाई नहीं हुई तो इस बार पूरा बैच लेके तो आए, ध्यान से पढ़ो, हर टीचर को देखो और जज करो। आज जो फिजिक्स का डेमो है उसका टाइम है 6:30 PM और इंग्लिश का है 8:15 PM। आज ही आज क्लासेस मॉर्निंग की है, देखा नहीं आपने पोस्टर को देखना एक बार, शुरू में वीडियो में लगाया था, लास्ट में भी डिस्कस कर दूंगा जो लोग देर में जुड़े हैं। NAVY में हुआ है, मनीष का हुआ है, प्रकाश का हुआ है, उन सबको बुलाया जाएगा। फेसबुक पे देखो आप जाके देखो। तो अगर कभी दो वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट जीरो आ रहा है तो उसके जीरो बनने के तीन कारण, या तो ए जीरो या बी जीरो या कॉस जीरो। कॉस जीरो कब होता है, 90 पर। तो इसका वाइस वर्षा देख लेते हैं, क्या है वाइस वर्षा। वाइस वर्षा ये है कि इसका वाइस वर्षा ये है इसका, अगर दो वेक्टर परपेंडिकुलर हो, if a vector is perpendicular to b, यानी वही ए और बी पर परपेंडिकुलर है, एंगल 90 डिग्री है, तो ए डॉट बी कितना होगा, जीरो होगा। If two vectors are perpendicular their dot product equal to zero. तो ये दोनों चीजें ध्यान से रखनी है। यहां से क्या क्या सीखा हम लोगों ने, हमने सीखा I dot j 0, j dot k 0, I dot k 0। क्यों भाई? क्योंकि एक्स एक्सिस वाई पर परपेंडिकुलर है, वाई जेड पर, और जेड किस पर है, एक्स पर है। तो ये आपको ध्यान रखना है, अगर दो वेक्टर परपेंडिकुलर हैं उनका डॉट प्रोडक्ट कितना आएगा बोलो, जीरो आएगा। ठीक है, तो ये I dot j, j dot k, I dot k 0 यहीं से लिया गया है। नेक्स्ट, अगर सेम वेक्टर का डॉट सेम के साथ करें तब क्या होता है सर, ध्यान से देखो, सेम वेक्टर का डॉट सेम के साथ करेंगे तो मॉड ए मॉड ए और कॉस थीटा, थीटा किस किस के बीच का एंगल, ए के और बी के बीच का, वेक्टर दोनों सेम है, दोनों सेम है तो सेम वेक्टर सेम से जीरो एंगल बनाएगा। कॉस जीरो बोलो 1 हटा दो, तो mod a mod a, mod a into mod a बोलो मॉड ए स्क्वायर। तो ये भी एक प्रॉपर्टी है, ध्यान रखोगे। अगर कभी भी सेम वेक्टर सेम के साथ डॉट करता है तो उसका आंसर होता है उसके मैग्नीट्यूड का स्क्वायर। अब ये परमानेंटली ट्रू है सभी वेक्टर्स के लिए, चाहे आप इसको ऐसे लिख दें a plus B का डॉट a plus B से, तो आप डायरेक्ट लिखें a plus B के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, अब आप चाहे इसको देख लो, a minus B का डॉट a minus B से, a minus B के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर। और ये रूल परमानेंटली ट्रू है, चाहे आप 3 वेक्टर एट अ टाइम ले लो, a plus B plus C का dot a plus B plus C से, तो ये आएगा a plus B plus C के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर। तो कभी भी सेम वेक्टर सेम के साथ डॉट करता है तो उसकी जो लंबाई है उसका मैग्नीट्यूड है उसी का स्क्वायर हो जाता है। ठीक है, हाँ, तो सभी का सिलेक्शन होगा, जुड़े रहो। सर आपका नाम बताओ। नाम भाई Neeraj Singh Baisla. ठीक है, आप एक काम कर सकते हो, यूट्यूब पे सर्च कर लेना, या फिर ज्यादा ही आलसी हो तो गूगल ही कर लेना, वहीं से आपको सब नोटिफिकेशन मिल जाएगी कि कितना पढ़ाते हैं, कहाँ से पढ़ाते हैं और कब से पढ़ा रहे हैं और कौन कौन बच्चे, किस तरह के बच्चे हमसे जुड़े हुए हैं। सिलेक्शन ओरिएंटेड जो भी हमारा फीडबैक है मार्केट में, वो सब आपको वहां से गूगल से आपको मिलना शुरू हो जाएगा। ठीक है, हाँ, टेक्निकल सारा सिलेबस हो जाएगा इंडियन आर्मी में, जिसका टेक्निकल है ये सब हो जाएगा। तभी तो टेक और नॉन टेक दो बैच लेके आए, जिसकी जो रिक्वायरमेंट है उसको आप लोग जल्दी से परचेज करो। ए डॉट ए ये आ गया हमारे पास, A plus B plus C dot A plus B plus C के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर। तो यार 6 से ये भी तो कह सकते हैं आई का डॉट आई से कितना, 1। क्यों? सेम वेक्टर अगर सेम के साथ डॉट करता है तो उसके मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, आई की लंबाई कितनी है, 1 है, तो 1 का 1 का स्क्वायर 1 ही आ गया। तो ये भी हम लोग याद रख सकते हैं और सबको पता भी होता है, I dot I 1, J dot J 1, K dot K 1 और I dot J, J dot K, K I dot K, ये कितना, 0। तो ये दो पेयर होते हैं आई जे के के, सेम का सेम के साथ 1, यूनिट वेक्टर की बात कर रहा हूं, अदरवाइज ये सेम का सेम के साथ उसी के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर आ जाता है। क्लियर ये भी बात? तो यहां से देखो हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चन करेंगे। मैं क्वेश्चन से पहले एक चीज और देखो, डॉट निकालने का एक और तरीका, अगर आपके पास ए वेक्टर अवेलेबल है a1i, a2j, a3k और बी वेक्टर अवेलेबल है b1i, b2j, b3k, तो ए डॉट बी होगा क्या? एक तो अभी हमने देखा A dot B mod A mod B cos theta, दूसरा देखो a1i आएगा तीनों के पास डॉट लेके, लेकिन आई का जे और के से कुछ नहीं होने वाला। क्यों? आई का जे और के से कितना होने वाला, 0। तो सेम सेम की बात करेगा बस, तो I dot I 1, otherwise क्या बचा a1 b1, ऐसे यहां बोलो a2 b2 और यहां बोलो a3 b3। तो यार दो फॉर्मूले आ गए हमारे पास ए डॉट बी के, एक जब वेक्टर्स अवेलेबल हो, दूसरा जब उनके मैग्नीट्यूड और उनके बीच का एंगल अवेलेबल हो। दोनों फॉर्मूले किसके बोलो, ए डॉट बी के। शॉर्ट ट्रिक भी बताएंगे क्या? अरे कोचिंग का पर्पस ही क्या होता है, आपको बेसिक्स प्रैक्टिस और शॉर्ट ट्रिक के साथ जल्दी करवाना। शॉर्ट ट्रिक में भी शॉर्ट ट्रिक बताई जाएंगे देखने मात्र से, शुरू से देखो वीडियो। वेक्टर रिगार्डिंग क्वेश्चन अगर आपको एक भी वीडियो मिल जाए यूट्यूब पर वेक्टर्स के इन सब कंसेप्ट के साथ, तब बात करना।
तो यार ए डॉट बी ये भी हो गया, ए डॉट बी ये भी हो गया, दोनों को बराबर रख दिया क्योंकि दोनों ए डॉट बी की वैल्यू है, तो वहां से कॉस निकल के आ गया। कॉस थीटा की वैल्यू क्या आ गई, इसको यहां लिख देते हैं, इसको सामने a1 b1 a2 b2 a3 b3, और नीचे मॉड ए मॉड बी चला जाएगा। तो हमारे पास ध्यान रखना, कोई सा भी पेपर उठा के देख लो, एयरफोर्स, NAVY, NDA, अगर 3D में एंगल का क्वेश्चन आ गया तो सिर्फ इस फॉर्मूले से होगा। ठीक है, हेल्पलाइन नंबर से मुझसे बात कैसे होगी भाई? मुझसे बात मेरे नंबर पर होगी, हेल्पलाइन पे मुझसे बात क्यों होगी? कहीं भी फोन करके मुझसे बात करनी है। <laughs> पीडीएफ मिलेगा, सब कुछ मिलेगा धूम धड़ाके के साथ। ठीक है, तो एक क्वेश्चन कभी भी 3D के रिगार्डिंग आता है एंगल का, हमेशा यहां से क्वेश्चन आता है कि किस तरीके से हम दो वेक्टर्स के बीच का कोण निकाल सकते हैं। तो कोसाइन दोनों का डॉट और नीचे दोनों का मैग्नीट्यूड बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। तो जो भी हम इसको क्लास वगैरह में कराएंगे, कुछ बातें और फिर एक बार बैच की इंफॉर्मेशन, फिर हम क्लास को आज टर्मिनेट करेंगे। बाकी प्रॉपर अब जो क्लासें आएंगी वो सब ऐप पर ही अपलोड की जाएंगी, यूट्यूब पर ये लास्ट क्लास थी बैच की। देखो ध्यान से, अब किन फॉर्मूलों के बारे में बात कर रहा हूं मैं। अभी आपने देखा, आप लोग बोलोगे सर आपने बताया कि कभी भी कोई वेक्टर खुद के साथ डॉट करेगा तो आंसर उसका मैग्नीट्यूड का स्क्वायर आ जाता है। बिल्कुल सही बात भाई, ये बिल्कुल सच बात है। अगर a plus B का डॉट a plus B से करें तो a plus B के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, बिल्कुल सच बात है। अब आप एक काम करें, वो जो राइट हैंड साइड में उसको यहां लिख लें और इसकी मल्टीप्लाई करें। A आया डॉट लेके A के पास, तो सेम वेक्टर का सेम के साथ डॉट, उसके मैग्नीट्यूड का स्क्वायर। A आया डॉट लेके B के पास, कुछ नहीं होगा, A dot B। B आया डॉट लेके A के पास, B dot A, लेकिन A dot B, B dot A दोनों सेम होते हैं, सेम होते हैं तो क्या लिख सकते हैं इसको, 2 times of A dot B। और B आया डॉट लेके B के पास, अगर सेम वेक्टर सेम के पास डॉट लेके आता है तो उसके मैग्नीट्यूड का स्क्वायर। तो आप लोग बोलोगे सर ये तो देखने में एल्जेब्रिक आइडेंटिटी की तरह दिख रहा है, कैसे? A plus B के मैग्नीट्यूड का whole square, A plus B के मैग्नीट्यूड का होल स्क्वायर। तो कैसे करेंगे देखो इसको, A square B square 2ab। तो ध्यान से एक फॉर्मूला, अगर कभी भी algebraic identity a plus b का स्क्वायर ए माइनस बी का square a plus b plus c का होल स्क्वायर, कभी भी कोई फॉर्मूला खुलता है मैग्नीट्यूड की टर्म्स में, तो जो स्क्वायर वाली टर्म्स होती हैं वो तो मॉडुलस होती हैं, लंबाई होती हैं, लेकिन जो गुणा वाली टर्म्स हैं वो वेक्टर होती हैं। यहाँ मॉड ए मॉड बी नहीं है, ए डॉट बी है, ठीक है। और ए डॉट बी को क्या लिख सकते हैं, Mod of A mod of B cos theta. तो अब आप यहां से कई सारे फॉर्मूले बना सकते हो, कई सारे कैसे, नेक्स्ट फॉर्मूला देखो, खुद ही बनाओगे आप लोग। कोई आपसे पूछेगा a minus B के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, तो आप बोलोगे a के मैग्नीट्यूड का square minus 2a dot b plus b के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, ठीक है। और इन दोनों को ऐड कर दो तो a plus B के मैग्नीट्यूड का square plus a minus B के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर बराबर, इनको जोड़ो, 2ab से 2ab cancel, a और a 2 times of a square, b और b 2 times of b square, b common ही ले लें, सॉरी 2 कॉमन ले लें, तो ये तीसरा फॉर्मूला निकल के आ गया। फोर्थ देख लो, a plus b plus c के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, तो magnitude a square plus magnitude b square plus magnitude c square, 2 times of a dot b, b dot c, c dot a, यानी जो भी गुणा वाले हैं वो डॉट आएंगे और जो मैग्नीट्यूड वाले हैं वो खुद वेक्टर होगा। पूछने का माध्यम वही कमेंट के थ्रू, बिल्कुल स्लो क्लासेस चलेंगी, कमेंट के थ्रू आप हमसे पूछ सकते हो। अब देखो क्या क्वेश्चन आया था, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन रहा है एक, A B A plus B unit vector इकाई सदिश है। इकाई सदिश मतलब उनका परिमाण कितना होता है, 1। बिल्कुल जो डेमो में पढ़ाया जा रहा है बिल्कुल बैच में पढ़ाया जाएगा। बैच जब 18 से स्टार्ट होगा वो फर्स्ट क्लास काउंट होगी, पहली क्लास। ये तो बच्चों की डिमांड पर ज्योमेट्री उनको बोला था उन्होंने, सर 3D start कर दीजिए थोड़ा सा, 7 क्वेश्चन आते हैं हमारे NAVY एयरफोर्स में, तो उनकी डिमांड पर आज हमने इसका पढ़ा दिया वेक्टर्स को, जो फिजिक्स और हमारा मैथ दोनों में कॉमन है, ठीक है। और ऑलरेडी अगर आपको ट्रिग्नोमेट्री कॉम्प्लेक्स नंबर के डेमो देखने हैं वो इस चैनल पर पड़े हुए हैं। आप Neeraj Singh Baisla करके चैप्टर का नाम जो भी है सर्च कर डाल देना, आपको उस चैप्टर का डेमो मिल जाएगा Rakesh Yadav reader publication YouTube channel पर, ठीक। तो पेपर में पूछा गया था अगर ए इकाई सदिश है, बी इकाई सदिश है और ए प्लस बी भी इकाई सदिश है, if A B A plus B is unit vector are unit vector, यानी इनका परिमाण 1 हो, तो ए माइनस बी की वैल्यू कितनी होगी, ठीक है। तो कोई दिक्कत ही नहीं है भाई। आप मुझे ये बताओ, बच्चे देर क्या लगा देते हैं, वो देखते नहीं है गिवन क्या और पूछा क्या है। आप गिवन के साथ और जो पूछा है उसकी फॉर्मेशन से मुझे फॉर्मूला बताओ कौन सा अवेलेबल है। आप बोलोगे सर थर्ड वाला लगा दो, ठीक है, थर्ड वाला कैसे? आप बोलोगे सर आपने एक फॉर्मूला लिखा है थर्ड में a plus B के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, तो हमने खुद ही बनाया। तो ये सब चीजें आपको पेपरों में सब याद करानी है कि एक लाइन में कैसे क्वेश्चन किए जाते हैं, ट्रिक्स क्या है, multiple time of practice of the questions, tricks बन जाती हैं। तो ये फॉर्मूला दिख रहा है a plus B के मैग्नीट्यूड का square plus a minus B के मैग्नीट्यूड का square, 2 times of a square plus b square, सब कुछ अवेलेबल है, लिख दो आंसर आ जाएगा। ए प्लस बी कितना है 1, 1 का स्क्वायर 1, ए माइनस बी पूछ रहा है 2, 1 और 1 2, 2 दूनी 4, 4 में से 1 गए 3, 3 का अंडर रूट रूट 3। तो बहुत बच्चे गलत आंसर लिखते हैं इसका, वो 1 लिख के आ जाते हैं, 1 गलत है। क्या आंसर है? √3। तो ठीक है बच्चों, ये एक छोटा सा डेमो लेक्चर था ताकि आप जज कर पाए क्या पढ़ाया जाएगा। कहीं भी आपको किसी भी चैनल पे जो डेमो के नाम पर छोटे चैप्टर, नाजुक चैप्टर देख के बुला लिया जाता है और वो कंटेंट जो पेपरों में आता है उन सब में आपके साथ धोखाधड़ी होती है। इसलिए इस यहाँ पर ये शुरुआत ये किया गया। आप लोग अगर ट्रिग्नोमेट्री कॉम्प्लेक्स नंबर की वीडियो देखना चाहते हैं वो आप नाम के साथ Neeraj Singh Baisla करके आप डाल दीजिए, आपको हर चैप्टर की वीडियो मिल जाएगी इस चैनल के ऊपर। और कैरियर will पर हमारा ऑलरेडी अनाउंसमेंट भी अपलोड हो गया है, पोस्टर भी आज अपलोड हो गया है, 6 बजे से फीस हो जाएगा। तो यार अब आप लोगों का काम है, जितना हम लोग कर सकते थे, जितना कैरियर will की टीम कर सकती थी, उससे भी ज्यादा जाकर उन लोगों ने आपके लिए काम किया है। ठीक है, तो जो बच्चे सिलेक्टेड हुए हैं, जस्ट जीडी का वेट करो, 17 से स्टार्ट है, खत्म हो जाएगा जल्दी, खत्म करते ही बुला लेंगे आप लोगों के सामने उनको। ठीक है, प्रैक्टिस में क्वेश्चन नहीं सॉल्व हो पाएंगे तो उसका एक मेथड निकालेंगे। इस बार समय तो आपको कोई मेल आईडी या व्हाट्सएप वगैरह नंबर दे दिया जाएगा, आप उस पर अपने लिमिटेड क्वेश्चंस 5 क्वेश्चन हर एक बच्चा सेंड कर देगा, क्योंकि जो भी है बच्चों को सबका आंसर देना है, तो फिर हम लोग उसके अकॉर्डिंग आपको रिप्लाई कर देंगे उसका। व्हाट्सएप पे भी मैसेज भेज सकते हैं, क्लास में भी डाउट वगैरह लगा सकते हैं सैटरडे संडे को। 18 को जो चैप्टर होगा वो बेसिक से स्टार्ट होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हम क्लास में मिलते हैं, जल्दी मिलो क्लास के अंदर जो भी है। फर्दर इंक्वायरी के लिए आप मेरा नाम जानते ही हैं, Neeraj Singh Baisla. ठीक है, फेसबुक पे या फिर यूट्यूब पे, दोनों पे आप लोग सर्च करोगे आपको यूट्यूब पे यूट्यूब चैनल भी मिल जाएगा। तो यूट्यूब चैनल भी है, किस नाम से? The coach के नाम से। पहले आर्म ड्यूटीज था, उसको चेंज करके the coach रखा गया, क्योंकि बच्चे इस नाम से ही पॉपुलर हुए मुखर्जी नगर में, तो बच्चों ने की वजह से आसान भी रहे याद करना और जल्दी भी सर्च हो जाए, तो ये नाम हमने यूट्यूब चैनल का the coach रख दिया गया है।
ठीक है। और बहुत सारे बच्चों आज लोग वो हैं कि थोड़ा सा साइट वगैरह अगर स्लो चली भी जाती है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बस वो है कि बैच को परचेज किया जाए जल्दी से जल्दी, ठीक है। व्हाट्सएप नंबर भी है, व्हाट्सएप नंबर क्या है, कॉलिंग वगैरह आप एक लिमिटेड टाइम में करना, क्योंकि पूरे दिन ऑलमोस्ट 12 से 13 घंटे पढ़ाया जाता है, तो कॉल वगैरह पिक नहीं की जाएंगी और आप लोग भी फिर परेशान हो जाओगे। तो कॉलिंग वॉलिंग नहीं, आपकी जो भी क्वेरी है कोशिश करना कि मेल वगैरह कर पाओ, ईमेल आईडी है। अगर बहुत ज़्यादा दिक्कत है तो आप व्हाट्सएप कर सकते हो 9821371662 का। तो ये नंबर है, इस पर आप अपनी क्वेरीज वगैरह जो भी है बैच के रिगार्डिंग जो भी है, भाई जो भी पोर्शन वीक है सब क्लास में मिलते हैं, तैयार तो रहो, हर चीज़ के लिए मेहनत करेंगे। प्रोबेबिलिटी, स्टैटिस्टिक्स, ज्योमेट्री, कई लोगों के मैसेज आ रहे हैं, 11th week है तो सबके लिए मेहनत करेंगे, टेंशन ना लो। और सबसे बड़ी चीज़ कि इस बार पूरा बैच आया है जिसमें हम लोग जम के काम करेंगे, फिजिक्स वगैरह सब कुछ। प्रैक्टिस बैच वो सब डिपेंड करता है जब बैच आएगा। फिलहाल इस बैच में आप लोग जल्दी से जल्दी आओ, NAVY वाले, एयरफोर्स वाई वाले, एक्स ग्रुप वाले, NDA वाले, सब मिलो। हाँ, फिजिक्स का डेमो आज 6:30 बजे लिख ही रहा हूं मैं सामने, फिजिक्स का डेमो 6:30। सारे दोस्तों को बुला के लाओ जो जो पीड़ित हैं फिजिक्स से, आज देखो और फील करो, ठीक है। और बैक टू बैक इंग्लिश का डेमो, फिजिक्स का डेमो खत्म करते हैं, इंग्लिश का डेमो। तो आज डाटा वाटा ऑफ रखो भाई 6:30 तक, कहीं बर्बाद नहीं करना है। इंग्लिश का डेमो 8:15 पर, ठीक है। तो कस लो पेटी, बैठ जाओ, और डेमो डालते ही फिर 18 को क्लासेस स्टार्ट हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सब प्रैक्टिस के लिए पीडीएफ मिलेगा, एक ही चीज़ बार बार पूछ रहे हो, वीडियो नहीं देखते हो। क्लासेस मंडे टू फ्राइडे होगा, मंडे टू सैटरडे होगा, वो सब बता दिया जाएगा। मंडे टू फ्राइडे तो है ही हमारे पास, अगर एग्जाम के लिए हमको लगता है नहीं यार तो हम सैटरडे संडे भी इसको क्लासेस को करवा देंगे, जो भी होगा, ठीक। तो ये सब आपको पता लग गया है, तो स्टेप्स बता देता हूँ अगर जिसको नहीं पता है। प्ले स्टोर से जाएं, एंड्रॉयड ऐप के, एंड्रॉयड के लिए ये सिर्फ ऐप अवेलेबल है, तो कोई एंड्रॉयड फ़ोन वगैरह यूज़ कर सकते हैं, तो मोस्टली बच्चे वो भी यूज़ करते हैं। तो मैक फ़ोन्स के लिए या फिर एप्पल्स वगैरह के लिए अभी एप्लीकेशन नहीं है, सिर्फ एंड्रॉयड के लिए है। आप प्ले स्टोर से जाएंगे, एक कैरियर will app होगी, ट्रेंडिंग में चलती है ये एजुकेशन में। आप यूज़र फीडबैक भी देख सकते हैं कि जो कमिटमेंट होती है इस ऐप पर। वैसे तो आप लोग सब ऐप वाले ही हैं, तो और बच्चों को बता रहा हूँ जो यूट्यूब पर लाइव देख रहे हैं, तो वहाँ से आप कैरियर will app को डाउनलोड करोगे, सिंपल सा एक पेज आएगा साइन अप करने का, अपनी बेसिक इन्फॉर्मेशन डाल देना, क्लिक करते ही कोर्सेज वगैरह खुल जाएंगे। आप जैसे ही कोर्सेज पे क्लिक करोगे आप तुरंत पेमेंट गेटवे पे पहुंच जाओगे और वहां से फिर आप रेगुलर क्लासेस देख सकते हैं। और क्लासेस कोर्स तक रहेंगी, पहली क्लास भी लास्ट दिन तक रहेगी जब आपका एग्जाम होगा।
ठीक है, तो दिक्कत है ही नहीं भाई। आज स्टार्ट करोगे पेपर से 2 दिन पहले भी डाउट आया यार मैं ये भूल गया वो भूल गया, जाके वीडियो में देख लो सभी सब्जेक्ट की। और फीस फिर एक बार मैं पोस्टर बोलूंगा, सर पोस्टर लगाना, कमेंट हटा दो। 999 फीस भाई क्या होती है आप मुझे ये बताओ। ठीक है, मात्र 999 रुपीज में आपको पूरा टेक्निकल और वही 999 रुपीज में आपको नॉन टेक मिल जाएगा। आपके NAVY जो 2020 में आने वाले दोनों पेपर हैं वो टारगेट हो जाएंगे, और आपका air force X and Y group वो टारगेट हो जाएंगे। NDA वाले बच्चे आ जाएं, उनके लिए मैथ फिजिक्स इंग्लिश मिल जाएगी। ठीक है, तो ये मेरी तरफ से आप सभी लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशन कि इतनी मिनिमम अमाउंट में हम लोग स्टार्ट कर पाए, और जल्दी से जल्दी लीजिए। और कैरियरविल टीम को आप लोग अपनी तरफ से thanks कीजिएगा कि उन्होंने भी ये चीज़ पॉसिबल करके दिखाई कि इतने कम अमाउंट में डिफेंस को पूरे इंडिया में पढ़ाया जा सकता है, उन टीचरों के साथ जो 6 साल 7 साल का एक्सपीरियंस ले रखा है सिर्फ डिफेंस के अंदर जब से पढ़ा रहे हैं। ठीक है, तो पूरी इंफॉर्मेशन है, आप लोग इन दोनों बैचेस को परचेस कर लीजिए अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, और जल्दी से जल्दी कहीं लेट ना हो जाए, फीस बढ़ ना जाए, क्योंकि बाद में फिर हमारे हाथ में नहीं होता, ये मैनेजमेंट के डिसीजंस होते हैं। फिर आप लोग मुझे कॉल करके बोलते हो सर कोर्स को ड्यूरेशन बढ़वा दो, फीस कम करवा दो, वो पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो अब मुलाकात होगी हमारी कब, 18 को। आज आप 6:30 बजे जुड़ जाएं फिजिक्स के डेमो के लिए, क्योंकि बहुत बड़ी प्रॉब्लम है फिजिक्स सिलेक्शन को लेकर। आज आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। और इंग्लिश के लिए जुड़ें 8:15 बजे। ठीक है, मिलते हैं तब तक, पढ़ते रहिए, अच्छा रहिए, अच्छे स्वास्थ्य के साथ रहिए, और इस बार ही सिलेक्शन लीजिए। जय हिंद।